हेलो एवरीवन, हेलो प्यारे बच्चों, welcome back to another session, welcome back to Unacademy NEET Toppers। कैसे हैं आप सब लोग? How you all doing बच्चों? ज़्यादा तेज तो नहीं हो गया? अच्छा, तो एक्चुअली कुछ टेक्निकल इशू था, रीस्टार्ट करना पड़ गया था मुझे लैपटॉप को और इसीलिए I am late. Update update होने लग जाता है कभी भी विंडोज़ हमारा। ओके, तो I hope I am audible and visible बच्चों। सो सॉरी बच्चों, सो सॉरी, मैं थोड़ा लेट हो गया। क्या आप मुझे सुन और देख पा रहे हैं बेटा? यस और नो? I hope yes, है ना? हाँ, चल पड़ा है सेशन हमारा, चल पड़ा है, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो बच्चों good afternoon, good afternoon, good afternoon. अरे फिर से कोई बोल रहा है जल्दी से आ जाओ, मैं आ चुका हूँ ना, मैं दिख रहा हूँ ना? हाँ चलिए, बहुत बढ़िया। Good afternoon guys, hi Mishti, hi Babli, Ishika, Aanchal, Nishu, Bhavna, Yashita, Meenakshi, Kajal, सारी लड़कियां ही आई क्या इस क्लास में? टुक टुक, लिप्सा, पायल, अरे लड़कों कहाँ हो, सो रहे हो क्या? चलो एक धनंजय दिखा मुझे अभी, अभिजीत दिखा है, पारस दिखा है, चलो ठीक है, आ गए, आ गए, लड़के भी आ गए, ठीक है। तो बच्चों आज हम लोग रिलेटिव मोशन करने वाले हैं, वन डी में भी और टू डी में भी, है ना? वन डी भी करेंगे और टू डी भी करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे रिलेटिव मोशन वन डायमेंशन में, सिंपल सिंपल से क्वेश्चंस करेंगे जैसे एग्जाम में आते हैं। और एक्चुअली जो रिलेटिव इन टू डी है ना बेटा, वही रिवर मैन या फिर रिवर बोट प्रॉब्लम है, उससे रिवर मैन और रिवर बोट प्रॉब्लम्स ही आते हैं, है ना, रेन मैन और रिवर बोट, सॉरी। तो आज eklavya 170 प्लस का I think fourteenth day होगा, है ना, डे इसमें लिखा हुआ नहीं है, आप चेक कर लेना जो भी है। तो आज हम थोड़ी चोर और पुलिस की कहानी भी सुनेंगे कि पुलिस वाले चोर को कैसे पकड़ते हैं, ठीक है ना, ये सब होगा आज। तो चलिए शुरू करते हैं फिर, किसका किसका लेट लेट क्यों करना है ना बेटा, किसका इंतजार है। और हाँ, आज पाँच बजे बेटा, आज पाँच बजे we are doing error propagation. Propagation of error रह गया था ना, जहाँ पे आप एडिशन ऑफ एरर्स, मल्टीप्लिकेशन, ये सब सीखते हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और वहाँ से पक्का एक क्वेश्चन आता ही आता है लगभग हर साल, ठीक है। तो ये जो एक घंटे की क्लास होगी पाँच से छः P M today, that will give you four marks guaranteed, ऐसा है मतलब। तो आज की क्लास तो भूल के भी आप मिस मत कर देना। लिंक उसका आपको अभी चैट बॉक्स के ऊपर दिख रहा होगा, है ना बेटा, ब्लू कलर में हाईलाइट किया हुआ। तो बच्चों अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो फटाफट कर लीजिए, किसका वेट कर रहे हैं, है ना बच्चे। ये आप ज्वाइन कर लीजिए unacademy NEET Toppers, यहाँ पे ऑलरेडी फिफ्टी फोर थाउजेंड बच्चे हैं, आप भी इसका पार्ट बन सकते हैं। दो हज़ार बाईस के जो बच्चे हैं अगर वो सेशन देख रहे हैं, या फिर अगर दो हज़ार इक्कीस के बच्चे हैं तो अपने जूनियर्स को बताइए, छोटे भाई बहन को बताइए कि दो हज़ार बाईस जो है ना आ चुका है, it is in now. Samarpan batch शुरू हो रहा है बेटा अट्ठाईस अप्रैल से, यानी कि आज से, और आज तक ही आपके पास डिस्काउंट लेने का ऑप्शन है, है ना। और डिस्काउंट क्या है यहाँ पे, ट्वेल्व मंथ्स का अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं, है ना, बम्पर ऑफर है ये, तो थ्री मंथ्स का आपको फ्री मिल जाता है। बाकी जो टेन परसेंट डिस्काउंट मिलता है वो तो आपको मिलेगा ही। उसके लिए बेटा आपको कोड लगाना पड़ेगा P H double E L, है ना, फील। क्या कोड है बच्चों? फील। इस कोड को लगा के आप मैक्सिमम डिस्काउंट ले सकते हैं। तो हर एक 2022 के एस्पिरेंट के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि वो टाइम पे अपनी कहानी शुरुआत कर दे, है ना, प्रिपरेशन की शुरुआत कर दे। तो 28 अप्रैल से ये बैच तो आ ही रहा है, फिफ्थ ऑफ मे से हमारा बैच भी आ रहा है बच्चों, जहां पे गरिमा मैम बायो पढ़ाएंगी, बीटी सर केमिस्ट्री पढ़ाएंगे और मैं आपको physics पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो that also you can join. और 2021 के बैचेस भी अभी चल रहे हैं, 2021 वाले बच्चे भी ले सकते हैं तीन महीने का subscription. Nurture batch for 2023, this is also starting from twenty eighth of April. इसका जो फी है बच्चों आप देख लो एक बार, वन ईयर का है thirty eight thousand five hundred, ten percent discount मिल जाएगा इसमें, और टू ईयर्स का है फिफ्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। चलो, तो वहाँ पे भी टेन परसेंट डिस्काउंट हो जाता है। कोड आपको पता ही है, P H double E L use करना है। unacademy कॉम्बैट हर संडे को होता है, यहाँ पे भी आप अनलॉक करने के लिए सेम कोड यूज़ कर सकते हैं। टेस्ट दीजिए, इंप्रूव कीजिए। चलिए बेटा शुरू करें क्या? तैयार हुए क्या आप सभी लोग? क्या आप सभी बच्चे तैयार हैं? दिल बना के एक बार बता दीजिए बच्चों। चलो शुरू करते हैं, है ना। चलो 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 बेटा, बहुत कुछ पढ़ने को है, बहुत कुछ पढ़ने को है। सेशन साढ़े चार बजे तक चलेगा, हो सकता है, है ना। चलो, क्या दिख रहे हो? हैं सच्ची में? चलो बहुत बहुत धन्यवाद। कोई बच्चा पूछ रहा है शादी करने का एज कितना होना चाहिए? हाँ बताएंगे बेटा, बताएंगे, बिल्कुल रिलेटिव मोशन के कंसेप्ट से समझाएंगे कि आप इतनी तेज़ी से भाग रहे हो, आपको जिससे शादी करनी है वो उतनी तेज़ी से भाग रहा है, तो उनका पहले रिलेटिव स्पीड निकालेंगे, फिर ये निकालेंगे तो कि दोनों को डिस्टेंस कितना कवर करना है, वहाँ से टाइम निकल आएगा बेटा, ठीक है। तो इस सेशन को एंड तक देखो, तुम्हें पता चल जाएगा right age to get married, ठीक है। चलिए बच्चों, तो शुरुआत करते हैं बहुत बेसिक कंसेप्ट के साथ, और कंसेप्ट का नाम है बेटा रिलेटिव इन वन डायमेंशन, ठीक है। तो जैसा कि उस बच्चे ने पूछा है ना कि सर शादी करने की राइट एज क्या है, तो उसका जवाब देते हुए मान लीजिए ये दूल्हा है, है ना, दूल्हे का नाम है ए, ये चल रहा है बच्चे वी ए की रफ्तार से, वी ए की रफ्तार से ये चल रहा है, ठीक है, बहुत बढ़िया। और उसी के पास एक बी भी है, ये दुल्हन है, दुल्हन चल रही है वी बी की रफ्तार से, है ना बच्चों। हम ऐसा मान लेते हैं कि V A is actually greater than V B, ऐसा मान लो आपको दिया हुआ है कि दूल्हा थोड़ा तेज है, है ना, जनरली होता भी है तेज, देखो तेज तेज भाग रहा है बिल्कुल, ठीक है बेटा।
तो टी टाइम में दूल्हा कितना भाग जाएगा? आप बोलते हैं टी टाइम में दूल्हा कितना चल लेगा? ये चल लेगा distance V A into T. ऐसे ही निकालते हो क्या बच्चों डिस्टेंस आप? Velocity is distance upon time, distance is velocity into time, है ना बच्चों? तो वही लिखा है मैंने यहाँ पे। हाँ सर सही बात है, इतना चल लेगा। दुल्हन कितना चलेगी? उसकी स्पीड तो वी बी है, सेम टाइम में वो वी बी इंटू टी चलेगी। सिंपल कैलकुलेशन बच्चों, है ना, है ना? यस। अब देखो ये थोड़ा कम चली है, ये थोड़ा ज़्यादा चला है। क्यों? क्योंकि एक की रफ्तार ज़्यादा, एक की रफ्तार कम, टाइम दोनों के लिए सेम है, राइट एवरीवन? तो ऐसा है कि जब दूल्हा इसको देखेगा दुल्हन को, तो उसको क्या लगेगा पता है कि एक्चुअली दुल्हन ने सिर्फ इतना ही डिस्टेंस कवर किया है क्योंकि वो उतना ही पीछे उससे खड़ी है। मेरी बात समझ रहे हो आप? एक्चुअली में ए कितना चला है, इतना, यहां से लेके यहां तक, देख रहे हो, यहां से लेके यहां तक। बी कितना चली है, यहां से लेके यहां तक। लेकिन ए को क्या लग रहा है? ए को लग रहा है कि बी सिर्फ इतना ही चली है क्योंकि ये यहां पे खड़ा है नमूना और ये नमूनी यहां पे खड़ी है, तो इसको लग रहा है अच्छा इतना ही तो चली है। इसी को हम कहते हैं बेटा रिलेटिव मोशन। इसी को हम क्या कहते हैं बेटा? रिलेटिव मोशन, ठीक है। हाँ, अब देखो ध्यान से, ये जो छोटा सा डिस्टेंस तुम्हें दिख रहा है ना, ये है distance of B with respect to A. कहने का मतलब ये है कि बी कितना चला ए के रिस्पेक्ट में, या फिर बी कितना चली ए के रिस्पेक्ट में। ग्राउंड पे बैठा हुआ ऑब्जर्वर क्या बोलेगा? ग्राउंड पे बैठा हुआ ऑब्जर्वर चलेगा, बोलेगा कि ये बी का डिस्टेंस है। ग्राउंड पे बैठा हुआ ऑब्जर्वर बोलेगा ये ए का डिस्टेंस है। लेकिन ए पे बैठा हुआ ऑब्जर्वर क्या बोलेगा? ये है बी का डिस्टेंस। इसलिए चीजें थोड़ी सी चेंज हो जाती हैं जब आप फ्रेम ऑफ रेफरेंस को चेंज कर देते हो। तो बच्चों आपको ये फॉर्मूले जल्दी जल्दी बता देता हूं मैं। Velocity of A with respect to B अगर आप निकालोगे तो फॉर्मूला क्या होता है? V A minus V B. ये सब लोग जानते हैं क्या? डेरिवेशन नहीं करा रहा हूँ, क्रैश कोर्स है, फटाफट फॉर्मूला देखो आगे बढ़ो, है ना बेटा। वहीं अगर आप वी बी ए निकालेंगे तो इसका फॉर्मूला होता है V B minus V A. तो इन दोनों में आखिर डिफरेंस क्या है? जब मैं वी ए बी लिखता हूँ बच्चे और जब मैं वी बी ए लिखता हूँ तो डिफरेंस क्या है, सुनो। इसको ऐसे पढ़ते हैं, वी ए बी को हम बोलते हैं वेलोसिटी ऑफ ए, है ना, जो पहले लिखा है, तो पहले ए लिखा है तो हम बोलेंगे velocity of A with respect to B, with respect to B मतलब बी हमारा फ्रेम ऑफ रेफरेंस हो गया। समझ रहे हैं आप? आप समझ रहे हैं फ्रेम ऑफ रेफरेंस कौन है, आप समझ रहे हैं? अगर आपने वी ए बी लिखा है तो किसकी वेलोसिटी लिखी जा रही है? ए की वेलोसिटी लिखी जा रही है बी के रेस्पेक्ट में, यानी कि बी फ्रेम ऑफ रेफरेंस है। और ध्यान से सुनना, जो भी फ्रेम ऑफ रेफरेंस होता है जो भी फ्रेम ऑफ रेफरेंस होता है उसको रेस्ट पे मान लिया जाता है। It's like like आप एक कार के अंदर बैठे हो तो कार में जो भी चीज़ें रखी हैं वो आपके लिए रेस्ट पे हैं, क्योंकि वो आपका फ्रेम है। तो जो भी फ्रेम होगा वो रेस्ट पे होगा। रिपीट आफ्टर मी, जो भी फ्रेम ऑफ रेफरेंस होगा उसको रेस्ट पे माना जाएगा इस फ्रेम पे। तो this is our frame of reference and इसको हम रेस्ट पे मान लेते हैं। अब ये क्वेश्चन कराऊंगा, गजब मजा आएगा तुमको, ठीक है, बहुत मजा आएगा बेटा। वीबीए में फ्रेम कौन है बताओ? वीबीए का मतलब है velocity of B with respect to A. सही कह रहे हैं क्या सर? हाँ। और अगर विथ रेस्पेक्ट टू ए निकाला है तो ए ही हमारा फ्रेम है, ए ही है बेटा हमारा फ्रेम, तो ए हो गया हमारा फ्रेम और यही रहेगा रेस्ट पे, ठीक है। अब आप लोग सोच रहे होंगे क्या चल रहा है, रेस्ट वेस्ट पे है, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब अभी आप समझ जाएंगे। मान लो बच्चों मैंने तुम्हें दिया एक होमवर्क, ठीक, और तुम वो करके नहीं आए, भूल गए, जोर से भूल गए, एकदम जबरदस्त तरीके से भूले हो, और आ गया मेरे को गुस्सा, तो मैं तुम्हारे पीछे भागा, तुम्हारे पीछे भागा, तो तुम भागते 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 तुम्हें एक ठेला दिखाई दिया। ठेला समझते हो, वो होता है ना जिसमें सब्जी वाले बेचते हैं, आलू ले लो, प्याज ले लो, कांदा ले लो, है ना, वो दिखाई दिया, तुम उसमें जाके बैठ गए। उस पर बैठ के तुम फुल स्पीड में भाग रहे हो। ये देखो, ये है बेटा ठेला जिसमें तुम भाग रहे हो, ठीक है। जिस ठेले में तुम भाग रहे हो बेटा, इसकी वेलोसिटी है टेन मीटर पर सेकेंड। मेरे को और गुस्सा आ गया, ये ठेले पे भाग रहे हैं, अच्छा बड़े स्मार्ट बन रहे हैं। तो मैंने निकाली अपनी ऑडी, है ना बेटा, छल्ले वाली गाड़ी निकाली मैंने अपनी बढ़िया एकदम। वैसे मेरे पास नहीं है बट ऐसे ही बोल रहा हूँ स्टाइल मारने के लिए। तो मैंने निकाल ली ऑडी, ठीक है। अब मैं ऑडी में तुम्हारे पीछे, देख रहे हो, चार छल्ले लगा के बिल्कुल, हाँ तुम्हारे पीछे। मेरी रफ्तार ऑब्वियसली तुमसे ज़्यादा होगी, तुम तो ठेले पे जा रहे हो ना, तो मेरी रफ्तार तो ज़्यादा ही होगी। तो मैं भाग रहा हूँ फिफ्टीन मीटर पर सेकेंड से। हमारे बीच में जो दूरियां हैं, ये दूरियां शुरू में बेटा सौ मीटर मान लेते हैं अपन कि तुम मेरे से सौ मीटर आगे थे। अब बताओ, क्या ठेले में भागते हुए इन नमूनों को इस गाड़ी के अंदर बैठा हुआ हैंडसम स्मार्ट सा टीचर पकड़ पाएगा? बिल्कुल पकड़ पाएगा, क्योंकि ये ऑडी में है, इसकी स्पीड ज़्यादा है, इनकी स्पीड कम है, पकड़ लेगा। सवाल तो यह है कि कितनी देर बाद पकड़ लेगा। Time after which this handsome smart teacher will be able to catch these नमूना स्टूडेंट्स, वो टाइम आपको निकालना है बेटा, है ना। हाँ, अब मेरी बात को ध्यान से सुनना। इसको हम लोग ए कह लेते हैं, इसको हम लोग बी कह लेते हैं। ये मैं कर लेता हूं, आप ड्रीम इलेवन पे टीम बना लो तब तक, ठीक है। ये मैं ये मैं कर लेता हूं बेटा, ठीक है। ये सवाल मुझे करने दो, आप देखो ध्यान से। यहाँ पे दोनों आगे बढ़ रहे हैं। जब दोनों आगे बढ़ते हैं तो कई बार आप एक ऐसे अप्रोच में जाते हो जहां दोनों बॉडीज को मूव कराते हो, टाइम ज़्यादा लग जाता है, परेशानी ज़्यादा होती है। हम लोग यहाँ पे लगाएंगे रिलेटिव मोशन। देखना ध्यान से, ए की स्पीड 15 ग्राउंड के रिस्पेक्ट में है बेटा, बी की स्पीड टेन भी ग्राउंड के रेस्पेक्ट में है। लेकिन मैं अगर लिखता हूं, मैं अगर लिखता हूं velocity of A with respect to B, frame change हो गया। अब हमारा फ्रेम कौन बन गया? B is our frame of reference. और बेटा जो हमारा फ्रेम ऑफ रेफरेंस होता है, क्या वो रेस्ट पे आ जाता है? जी हाँ, वो रेस्ट पे आ जाता है सर। अच्छा, मतलब मेरे इस फ्रेम से, ठेले वाले फ्रेम से, बी वाले फ्रेम से आपका ठेला रेस्ट पे आ चुका है बेटा। मेरी बात समझ रहे हो आप? इसकी वेलोसिटी जीरो हो चुकी है इस फ्रेम पे, क्योंकि ये फ्रेम ही है। और इस फ्रेम पे ए की रफ्तार कितनी होगी पता है? फॉर्मूला है उसके लिए V A minus V B. सबका आंसर ट्वेंटी आ रहा है ना, चेक करते हैं, कोई नहीं। वी ए का फॉर्मूला फिफ्टीन मतलब वैल्यू, और वी बी का वैल्यू टेन। सबको समझ में आया बच्चे? अभी अभी फॉर्मूला सिखाया है क्या दो मिनट पहले एकदम, है ना? हाँ, तो ये फाइव मीटर पर सेकेंड। अच्छा, इसका मतलब क्या हुआ, ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। ग्राउंड फ्रेम से देखा जाए तो ए कितनी स्पीड से जा रहा है बोलो? फिफ्टीन से। उसी ग्राउंड फ्रेम से बी जा रहा है टेन की रफ्तार से। लेकिन अगर मैं अपना फ्रेम चेंज कर दूं, रिलेटिव मोशन का कंसेप्ट लगा दूं, यानी कि मैं बी पे जाके बैठ जाऊं, तो बी पे जाके बैठने के बाद अगर बी की रफ्तार देखी जाए तो वो जीरो है ना, वो वो रेस्ट पे है बेटा, वो रेस्ट पे आ चुका है उस फ्रेम से, तो ये रुका हुआ है। अब तुम रुक चुके हो, देखा मैंने कैसे रोक दिया तुम्हें। और मेरी गाड़ी अब कितनी रफ्तार से जा रही है पता है? V A B, velocity of A with respect to B. तुम्हारे रेस्पेक्ट में कितना फास्टर चल रहा हूं ये भी कह सकते हो तुम। तो मेरा फिफ्टीन है, तुम्हारा टेन है, मैं फाइव फास्टर चल रहा हूं, that is relative velocity. तो फिफ्टीन माइनस टेन किया, फाइव आ गया। अब आए हो तुम लोग पकड़ में। इस फ्रेम पे तुम रुक चुके हो, कहीं नहीं जा रहे, और इस फ्रेम पे मैं आ रहा हूँ पाँच की रफ्तार से। डिस्टेंस कितना है? हंड्रेड। तो टाइम कितना लगेगा? डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है बेटा, मतलब डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी होता है। लगा दो hundred upon five, twenty second बाद तुम बिल्कुल पकड़े जाओगे, फुल कुटाई होगी तुम्हारी जबरदस्त तरीके से। समझे क्या? समझ गए हो क्या? तो जल्दी से बता दो बेटा। अगर तुम इस बात को समझ गए हो तो जल्दी से बता दो, सिंपल है। एक और क्वेश्चन करोगे? एक और क्वेश्चन करोगे बेटा? चलो एक और क्वेश्चन करवाता हूं, है ना, एक और क्वेश्चन करवाता हूं। अगली बार तुमने फिर से नहीं किया होमवर्क, ढीठ तो तुम हो, है ना, अगली बार फिर से नहीं किया, और इस बार तुमने एक अपने दोस्त को बुला लिया, वही छपरी दोस्त जो गाड़ी चलाता है ऐसे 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 सांप की तरह बिल्कुल, ठीक है। तो वो पहले ही तुम्हारा वेट कर रहा है, ठीक है, यहाँ कहीं पे बहुत घटिया सा डायग्राम बना लेते हैं इसका, है ना, इस बाइक का, बहुत ही घटिया सी बाइक है इसके पास, तो वो लेके आ गया है, ठीक, बहुत बढ़िया। तो इस बार भी तुम मुझसे सौ मीटर आगे थे, थोड़ा सा मैं डेटा चेंज कर रहा हूं, सौ मीटर तुम मुझसे आगे हो अभी भी, है ना। ये बाइक इनिशियली रेस्ट पे थी, ऑब्वियसली ये रुका हुआ था, जीरो वेलोसिटी पे था।
जैसे ही मैंने पूछा होमवर्क कहाँ है, तुम भागे, इसके पास गए, इसकी बाइक में बैठे, जीरो वेलोसिटी से, लेकिन ये एक्सेलरेट कर सकती है, इसमें इंजन लगा हुआ है, तो इसने एक्सेलरेट करना शुरू किया वन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से। इसने एक्सेलरेट कर दिया वन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से। एक्सेलरेट करा के भगाऊंगा बोल रहा है तुम्हारा दोस्त तुमको। <laughs> उसको पता नहीं है किससे पाला पड़ा है। हमने निकाली अपनी ऑडी, और जब बाइक एक्सेलरेट कर सकती है तो हम भी कर सकते हैं। लेकिन हमने बोला छोड़ो, छोटे मोटे बच्चे हैं, हम एक्सेलरेट नहीं करेंगे। हमने भागना शुरू किया ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड से। ठीक है बेटा, ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड से हमने भागना शुरू किया। ये हमारी इनिशियल वेलोसिटी है। तो बताइए कितनी देर में पकड़ लूंगा मैं उसको, या नहीं पकड़ पाऊंगा? कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, क्या पता ना पकड़ पाऊं, देखते हैं, है ना बच्चे, देखते हैं पकड़ पाएंगे कि नहीं पकड़ पाएंगे। अब देखना आप ध्यान से, सुनना मेरी बात है ना। अगर मैं रिलेटिव वेलोसिटी निकालूं, velocity of A with respect to B, ठीक है बच्चे, velocity of A with respect to B, तो कितना आएगा? V A minus V B. देखो वी ए की रफ्तार ट्वेंटी है, बी की रफ्तार बेटा जीरो है। ये ट्वेंटी आ रहा है क्या? बिल्कुल आ रहा है, है ना बच्चे, ये ट्वेंटी आ रहा है। अच्छा, यहाँ पे एक्सेलरेशन भी है, यहाँ पे बच्चों एक्सेलरेशन भी है, तो मुझे acceleration of A with respect to B भी निकालना पड़ेगा। आप समझ रहे हो, एक्सेलरेशन भी निकालना पड़ेगा, इतना तो जानते हो ना आप लोग। तो ये आएगा, निक देखो जरा, ए का तो कुछ एक्सेलरेशन है नहीं, जीरो है, तो यहाँ पे आप जीरो लिखोगे। बी का एक्सेलरेशन वन है, ओ my god, minus one metre per second square आ गया, minus one metre per second square आ गया। इस फ्रेम पे ध्यान से सुनना, कौन रेस्ट पे रहेगा? बी रेस्ट पे रहेगा। मतलब अगर मैं नए फ्रेम की बाइक बात करूं तो बाइक तुम्हारी रेस्ट पे है, ये अब आगे नहीं जा रही इस वाले फ्रेम पे। कार की वेलोसिटी कितनी बेटा, रिलेटिव वेलोसिटी वो तो ट्वेंटी ही है, ट्वेंटी ही है, ठीक है, ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड, लेकिन इसका एक डिसेलरेशन आ रहा है क्या, देखो माइनस वन, हाँ पीछे की तरफ। तो एक्चुअली ना ये रिलेटिव में बोलने का तरीका होता है, तो या तो तुम ये बोल लो कि बाइक एक्सेलरेट हो रही है, या तो तुम ये बोल लो कि कार डिसेलरेट हो रही है। फ्रेम के आ जाने से देख रहे हो क्या हो जाता है। ग्राउंड के फ्रेम से देखा जाए तो बाइक एक्सेलरेट हो रही है, लेकिन अगर बाइक के फ्रेम से देखा जाए तो कार डिसेलरेट हो रही है। यार अगर कार डिसेलरेट हो रही है, है ना, कार अगर डिसेलरेट हो रही है तो आगे बढ़ते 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 इसकी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी क्या बेटा? अरे होगी नहीं होगी बताओ यार। अभी ट्वेंटी है, थोड़ी देर बाद हो सकता है फिफ्टीन होगी, थोड़ी देर बाद और देखोगे तो टेन हो जाएगी, थोड़ी और देर बाद देखोगे तो फाइव हो जाएगी। खतरा है, पता नहीं हम वहां तक पहुंच पाएंगे कि नहीं, बाइक तक, पता नहीं हम बाइक तक पहुंच पाएंगे कि नहीं। डिसेलरेट हो रहा हूं मैं, डिसेलरेट कैसे पहुंचूंगा मुझे नहीं पता है। चलो ये पता करते हैं कि कितने डिस्टेंस में, कितने डिस्टेंस में इसकी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी कार की, है ना।
कार की इनिशियल वेलोसिटी 20 है, मैं जानना चाहता हूं इसकी वेलोसिटी जीरो कब होगी। देखते हैं बाइक से पहले हो जाती है या बाइक के बाद, मतलब बाइक को मैं पकड़ पाऊंगा कि नहीं, है ना। 100 मीटर का डिस्टेंस था, चलो ठीक है। We square बराबर U square plus two A S, लगाया फॉर्मूला। फाइनल चाहिए जीरो, इनिशियल वेलोसिटी है 20, 20 का स्क्वायर बेटा 400, 400। यहाँ पे माइनस आएगा क्योंकि एक्सेलरेशन नेगेटिव है, टू इंटू वन है ना, टू इंटू वन टू हो गया, एक्सेलरेशन वन है, इंटू डिस्टेंस, अरे रुक जाओ, इंटू डिस्टेंस, इसको जरा सॉल्व करो तो 400 बराबर टू इंटू एस, यानी कि हमारा जो स्टॉपिंग डिस्टेंस है वो आ रहा है 200 मीटर। ओके, तुम लोग समझे क्या हुआ यहाँ पे? मैंने स्टॉपिंग डिस्टेंस निकाल दिया। ये जो चीज़ है यहाँ पे, ये जो कांड किया गया है, ये स्टॉपिंग डिस्टेंस निकालने का तरीका है। एक और चीज़ सीख गए आप, नई चीज़, कि कितनी देर बाद वो गाड़ी रुक जाएगी। अगर उसकी वेलोसिटी इनिशियल 20 है, एक्सेलरेशन नेगेटिव 1 है, कहाँ जाके रुकेगी? 200 में। तो यहां से चली ऐसे डुग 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 डुग, 100 में ही पकड़ लिया मैंने तुम्हें, 100 में ही पकड़ लिया, चार तमाचे लगाए, होमवर्क करा करो। अभी रुका नहीं हूं मैं, चलते चलते मारा है बिल्कुल स्टाइल में, एकदम साउथ इंडियन स्टाइल में। मेरी गाड़ी अभी चली रही है किसी रफ्तार से, रुका नहीं हूं मैं, मारा चार, आगे बढ़ा, आगे जाके 200 पे जाके रुकूंगा मैं। मतलब पकड़ तो लिया मैंने तुम्हें, मैंने तुम्हें पकड़ तो लिया बेटा, है ना। अब तुम मुझे बताओ कितनी देर में पकड़ा होगा? ये अच्छा सवाल है। ठीक है सर, पकड़ लिया आपने, कितनी देर में पकड़ा होगा ये कैसे निकालेंगे? तुम्हें पकड़ने के लिए मुझे कितना ट्रैवल करना पड़ा? 100 मीटर। तुम्हें पकड़ने के लिए मुझे कितना ट्रैवल करना पड़ा? 100 मीटर। अच्छा, मेरी इनिशियल वेलोसिटी कितनी थी? 20। मेरा एक्सेलरेशन कितना था? माइनस वन। कितना डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ा तुम्हें पकड़ने के लिए? 100 मीटर। तो बताओ कितने टाइम में पकड़ लूंगा? कैसे निकालेंगे आप? ऐसे निकालेंगे, एस बराबर U T plus half A T square. क्या मैं यहां पे भी हर जगह काइनेमेटिक इक्वेशन लगा रहा हूं बेटा? यस, अच्छे क्वेश्चन करा रहा हूं। हालांकि this is a nice question, क्या पता नीट में इतना लंबा नहीं पूछे कि चेक करना पड़ रहा है पकड़ पाएंगे कि नहीं, बट कंसेप्ट तो क्लियर हो रहा है, और अगर कंसेप्ट क्लियर हो रहा है तो तुम्हारे लिए विन विन सिचुएशन है। इसी का छोटू सा पार्ट आएगा नीट में, धड़ाधड़ सॉल्व करना, आगे बढ़ जाना। क्या कहते हैं बेटा? कंसेप्ट क्लियर करने के लिए क्वेश्चन बड़ा अच्छा है कि पकड़ पाएगा कि नहीं, ये चेक कर रहे हैं हम, है ना। यस, अब देखो हमें 100 चलना है, 20 की रफ्तार है, टाइम निकालना है, यहाँ पे माइनस आ जाएगा क्योंकि एक्सेलरेशन माइनस वन है, वन है तो गया वो काम से, और यहाँ पे टी स्क्वायर क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगा बेटा। इसको सॉल्व करोगे ना तो टाइम की वैल्यू आएगी, कर लेना बाद में, इतनी हड़बड़ी में हम नहीं है, आप बाद में इसको सॉल्व कर लीजिएगा, कोई बड़ी बात नहीं है, क्वाड्रेटिक सॉल्व करना सबको आता है।
हालांकि अगेन आई एम रिपीटिंग, शायद नीट में इतना लंबा नहीं पूछे आपसे, शायद ना पूछें इतना लंबा, बट क्या कंसेप्ट क्लियर हुआ है क्या? हाँ, एक्सेलरेशन भी था यहाँ पे तुम्हारा, तो बड़े स्मार्ट निकले। पहले तो तुम ठेले में भागते थे, तुम्हारा भी एक्सेलरेशन जीरो, हमारा भी एक्सेलरेशन जीरो, तो काफ़ी आसान हो जाता है सवाल। रिलेटिव वेलोसिटी निकालो, डिस्टेंस पता है, खत्म। टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी, खत्म हो जाती है बात, है ना। हाँ, यहाँ पे थोड़ा सा, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, इतू सा परेशानी है, लेकिन एक दो बार कर लोगे, प्रैक्टिस कर लोगे, मज़ा आ जाएगा, फील आ जाएगी। और तुम लोग अब बड़े हो चुके हो भाई, नीट देना तुम्हें थोड़े दिनों में, है ना। कितना आ रहा है इसका आंसर? कुछ आ रहा है क्या? टेन सेकेंड आ रहा है क्या? चलो मैं सेटिस्फाई करा के देख लेता हूँ, टेन से सेटिस्फाई हो रहा है क्या? इधर हंड्रेड है, इधर भी हंड्रेड आना चाहिए, तो ट्वेंटी इंटू टेन हो जाएगा बेटा टू हंड्रेड, माइनस यहाँ पे टेन लिखूंगा तो टेन स्क्वायर हो जाएगा, मतलब हंड्रेड हो जाएगा, डिवाइडेड बाई टू। नहीं बेटा, टेन में तो सेटिस्फाई नहीं करेगा, टेन में कहाँ सेटिस्फाई कर रहा है भाई। ट्वेंटी इंटू टेन हुआ two hundred, minus half into ten का स्क्वायर हंड्रेड, तो हंड्रेड बाई टू इज फिफ्टी, ये तो वन फिफ्टी आ जाएगा। तुम सॉल्व करके देखो यार, क्वाड्रेटिक ही तो है, चेक कर लेना है ना, जो भी आ रहा है आंसर। ठीक है बच्चों, कर लेंगे आप लोग, आगे बढ़ जाएं हम लोग अभी, बहुत बढ़िया। Let's move ahead now. अब हम लोग बात करते हैं रिलेटिव मोशन इन टू डी के बारे में। ट्वेंटी आ रहा है, चलो जो भी आ रहा है, अरे आंसर से हमें फर्क नहीं पड़ता, हमें इस बात से फर्क पड़ता है कि क्या कंसेप्ट समझ में आ गया। बाकी हो सकता है इमेजिनरी आ जाए, क्वाड्रेटिक का कई बार रूट निकलता भी नहीं है, वैसे इसमें निकल जाना चाहिए, चेक कर लेना। ट्वेंटी आ रहा है, चलो ठीक है, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं, है ना बच्चों। यस, तो रिलेटिव मोशन के सवाल अब आप कर सकते हैं, ऐसा मैं मान के चलता हूं। क्या ऐसा मान लेना ठीक है मेरे लिए? क्या ऐसा मान लूं मैं? मैं कोई गलत अजम्पशन तो नहीं रख रहा हूं ना बेटा? मान लूं ना कि तुमसे हो जाएगा, या एक और कराऊं? चलो जाओ एक और करा देता हूं, लो एक और क्वेश्चन करा देता हूं। इसमें क्या बोलते हैं कि बसंती ऊपर चढ़ चुकी है टंकी पे और वीरू नीचे है। बसंती ऊपर है, वीरू नीचे है, ठीक। बसंती ने एक पत्थर फेंका ट्वेंटी मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से, तो वीरू ने बोला मैं क्या बैठ के देखता रहूंगा, मैं भी पत्थर फेंकूंगा। तो वीरू ने पत्थर फेंका ऊपर की तरफ थर्टी मीटर पर सेकंड से। इन दोनों के बीच का जो हाइट है वो हंड्रेड मीटर है। बताओ ये दोनों पत्थर कब एक दूसरे से मिलेंगे, इनका मिलन कब होगा? मिलेंगे ना एक दूसरे से, कब मिलेंगे ये पूछ रहे हैं, टाइम पूछ रहे हैं आपसे। उसने ट्वेंटी से नीचे फेंका है, इसने थर्टी से ऊपर, ये कब मिलेंगे, इनका मिलन कब होगा? चलो बेटा जल्दी बताओ, मिलन अभी आधा अधूरा है, उसको पूरा कर दो। What after how much time they will collide, this is the question. हाँ, anyone, anyone with the answer?
चलो राहुल कह रहा है दो सेकंड बाद मिलेंगे, तो शांता कह रहा है दस सेकंड बाद मिलेंगे, ओके ठीक है। और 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 दस सेकंड, दो सेकंड, दस सेकंड, दो सेकंड, दस सेकंड, दो सेकंड, बहुत बढ़िया, ठीक है। मैं आपको इसको सॉल्व करके देता हूं, ठीक है, ध्यान से सुनना मेरी बात। दस सेकंड वालों, दस सेकंड वालों कान खोल के सुनो। मान लो आपने इसको ए माना है, इसको आपने बी माना है, है ना, बहुत बढ़िया। अब आप क्या लिखेंगे, लेट से आप वेलोसिटी रिलेटिव कैलकुलेट करेंगे। मान लो मैं कैलकुलेट करता हूं velocity of B with respect to A, तो इसका फॉर्मूला होता है बेटा V B minus V A. बच्चों बताओ इस फ्रेम पे कौन रेस्ट पे आ जाएगा? इस नए वाले फ्रेम पे ए रेस्ट पे आ जाएगा, क्योंकि हमने विथ रिस्पेक्ट टू ए लिखा है ना बेटा, ए रेस्ट पे आ जाएगा। तो अगर मैं नया डायग्राम बनाऊं नीचे ए को रेस्ट पे रखते हुए, तो अब ए जो है वो रेस्ट पे है, मूव नहीं कर सकता इस नए वाले फ्रेम पे। इस फ्रेम पे बी की वेलोसिटी कितनी होगी देखिए, देखिए कितनी होगी। वीबी की वैल्यू थर्टी, थर्टी है, थर्टी है, हाँ, माइनस वीए की वैल्यू देखो कितनी है। आप बोलोगे ट्वेंटी है तो आप गलत हो, माइनस ट्वेंटी है नमूनो, वो नीचे की तरफ है। वेलोसिटी की बात कर रहे हो आप, आप वेलोसिटी की बात कर रहे हो बेटा। तो अगर ये ऊपर की तरफ था थर्टी वाला, तो आपने उसको पॉजिटिव लिया, तो ट्वेंटी तो नीचे की तरफ है, ट्वेंटी को तो नेगेटिव लोगे, यही मार खा गए तुम। जिनका भी टेन आया है तुमने इसको प्लस ट्वेंटी ले लिया होगा, तुम्हारी रिलेटिव वेलोसिटी दस आई होगी, लेकिन एक्चुअली रिलेटिव वेलोसिटी पचास आएगी। अब याद करो तुमने कभी ना कभी सुना होगा, जब दो पार्टिकल आपस में एक दूसरे की तरफ भागते हैं ना, तो रिलेटिव वेलोसिटी उनकी ऐड हो जाती है। मान लो ये दस से जा रहा है, ये नमूना बीस से जा रहा है, तो रिलेटिव वेलोसिटी तीस हो जाती है, because they are approaching each other, they are not running away from each other. आप समझ रहे हैं? आप, आप, आप समझ पा रहे हैं? यहां पे देखिए दोनों एक ही डायरेक्शन में जा रहे थे तो सब्ट्रैक्ट हुए थे, अब दोनों ऑपोजिट ऐसे आ रहे हैं, एक दूसरे की तरफ जा रहे हैं, तो ऐड हो जाएंगे। तो बेटा रिलेटिव वेलोसिटी पचास हो गई। और बताओ टाइम कितना लगेगा? डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी। डिस्टेंस कितना है? हंड्रेड। वेलोसिटी कितनी है? फिफ्टी। टाइम कितना लगेगा? Two second. Two second is the correct answer. मजेदार सवाल, एक मिस्टेक की आशंका थी, सर ने दूर कर दी। अब वो मिस्टेक नहीं होनी चाहिए बेटा, अब वो मिस्टेक नहीं बर्दाश्त करूंगा। ये ढाई किलो का हाथ, टू सेकेंड। फिर एक बच्चे ने पूछा बड़े प्यार से कान में आके, सर एक बात बताओगे, इनका तो एक्सेलरेशन भी है, एक्सेलरेशन क्यों नहीं लिया? कहता है बच्चा, बड़ा स्मार्ट बच्चा, बहुत स्मार्ट, एकदम बन ठन के आया है। कहता है सर इसका एक्सेलरेशन होगा नीचे की तरफ जी, बिल्कुल होगा, इसका भी होगा जी, ये ग्रेविटी के अगेंस्ट मूव कर रहे हैं, तो आपने वो एक्सेलरेशन लगाया ही नहीं, सीधा लिख दिया टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी, एस बराबर U T plus half A T square लगाते ना, ऐसा क्यों कर रहे हो आप? हमने उसको बोला देख बेटा दोनों का एक्सेलरेशन तो है, लेकिन जब तू रिलेटिव एक्सेलरेशन निकालेगा ना तो जीरो आ जाएगा। कहता कैसे करके बताओ। देखो यही फॉर्मूला लगाओगे एक्सेलरेशन के लिए, मैंने लिख दिया A B minus A A. A B का एक्सेलरेशन भी है बेटा माइनस जी, दोनों का माइनस जी है, दोनों का नीचे की तरफ है, माइनस ए का एक्सेलरेशन भी है माइनस जी। सॉल्व करो जीरो आएगा, चेक करो, चेक करो जीरो आएगा, चेक करो जीरो आएगा। इसीलिए मैंने एक्सेलरेशन की कोई बात नहीं करी थी। तो ऐसे जब ग्रेविटी के अगेंस्ट वाला मोशन दिया हुआ है वर्टिकल वाला, तो आप एक्सेलरेशन को भूल जाना, वो जीरो ही आ जाता है। सिर्फ वेलोसिटी निकाल लेना रिलेटिव वाली, डिस्टेंस देख लेना, डिवाइड कर देना distance upon relative velocity, time आ जाएगा। मजा आया क्या? यस एवरीवन, थोड़ा जोश दिखाओ यार, सर इतने जोश से पढ़ा रहे हैं, तुम अलग ही हो। सर इक्वेशन ऑफ मोशन की सेकंड इक्वेशन लगा के निकालना था ना, अब देखो वही सवाल, वही सवाल आ गया। कहता है बच्चा कि सर इससे कैसे कर लिया आप डिस्टेंस अपॉन टाइम से, इक्वेशन ऑफ मोशन की सेकंड इक्वेशन लगाओ। अरे नमूनो, सेकंड इक्वेशन कहती है एस बराबर U T plus half A T square, है ना। रिलेटिव एक्सेलरेशन कितना आ रहा है दोनों का रिलेटिव फ्रेम पे, जीरो, तो रिलेटिव एक्सेलरेशन जीरो, तो ये वाला पार्ट जीरो, ये वाला पार्ट जीरो, तो डिस्टेंस बराबर वेलोसिटी इंटू टाइम, तो टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी, वही तो किया है, डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी। अच्छा ये तुमको नहीं पता था। आहा, मैं आपको एक बात बताता हूं, कई बच्चे ऐसा मान लेते हैं, मान लेते हैं कि टाइम ऐसे ही निकाला जाएगा डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी करके। मैं आपको बताता हूं ऐसे तब निकाला जाता है जब एक्सेलरेशन जीरो होता है। यूनिफॉर्म मोशन के लिए आप ऐसा कर सकते हैं, है ना। लेकिन अगर एक्सेलरेशन है पार्टिकल के पास, एक्सेलरेशन है उसके पास, तो आप डायरेक्टली ये नहीं कर सकते कि डिस्टेंस बराबर वेलोसिटी इंटू टाइम, नहीं कर सकते। तब आपको ये लगाना पड़ता है एस बराबर U T plus half A T square. Doubt clear हुआ? देवल का डाउट क्लियर हो गया। गॉट इट बेटा, गॉट इट। साक्षी कह रही है सर किसी को भी रेस्ट पे अज्यूम कर सकते क्या? कर सकते बेटा, लेकिन वो डिपेंड करता है। अगर आप वी बी ए लिखोगे तो ए रेस्ट पे होगा, क्योंकि ए के रेफरेंस में आपने लिखा है। और अगर आप वी ए बी लिखोगे तो बी रेस्ट पे होगा, जो बाद में लिखा गया है वही रेस्ट पे होता है। बूझ गए? बिल्कुल क्लैरिटी एकदम बेटा है ना, क्रिस्टल क्लियर है क्या कंसेप्ट, एकदम मजेदार तरीके से, रापचिक तरीके से बिल्कुल है ना। यस गॉटेड। वाह निशु, वाह रितिका, वाह अंजलि। इस क्लास में कुछ भी वायरल हो जाता है, यहाँ पे अब गॉटेड वायरल हो चुका है, अंग्रेजी का मर्डर होता है इस क्लास पे, बहुत बढ़िया। ठीक है, कोई नहीं, चलता है। अब बेटा बच्चों, किड्स, नमूनों, अब हम रिलेटिव मोशन टू डी में पढ़ेंगे। टू डी का मतलब क्या होता है? दो डायमेंशन, एक्स भी आ जाएगा और वाई भी आ जाएगा। तो चलो खुशियां मनाओ, एक्स आने वाला है, एक्स एक्सिस कह रहा हूं मैं। देखो rain man problem पढ़ाता हूं आपको, इतना आसान एक्सप्लेनेशन आपको आज तक नहीं मिला होगा। कुर्सियां जोर से पकड़ के बैठ जाइए, गिरने का बहुत खतरा है। बहुत झटका लगता है जब मैं पढ़ाता हूं ना बच्चों को, झटके से गिर जाते हैं कि ये टीचर पहले क्यों नहीं मिला भाई, इतनी आसानी से पढ़ा रिया है, हमें पता नहीं रेन मैन में क्या क्या कराते रहते थे। चलो तो बेटा मान लो कि किसी दिन रिमझिम हो रही है बारिश, ठीक, तो बारिश किसी एंगल पे हो सकती है क्या? बिल्कुल हो सकती है, जनरली एंगल पे ही होती है वैसे, कभी कभी बिल्कुल विंड विंड ना हो तो बारिश सीधी सीधी भी हो जाती है। जनरली हम बोलते हैं कि बारिश ऐसे है ना, रिमझिम एक एंगल पे होती है। बहुत बढ़िया। अगर ये बारिश वर्टिकल के साथ थीटा एंगल बनाते हुए हो रही है तो आपसे कई बार एग्जामिनर पूछ लेता है कि बताओ छाता किधर होल्ड करोगे। तो बहुत ही बकवास से क्वेश्चन का बहुत ही बकवास सा आंसर भी है कि छाता इसके अगेंस्ट होल्ड करेंगे ऐसे। अरे समझ रहे हो बेटा, ये तो बहुत ही बेकार सा क्वेश्चन था, है ना, ऐसे होल्ड करेंगे। या तुम्हारे यहाँ छाता ऐसे लगाते हैं उल्टा, ऐसे ऐसे लगाते हो क्या छाता, ताकि उसी में पानी भर जाए। हाँ इधर से बारिश आ रही है, हमारे यहाँ तो छाता ऐसे लगाते हैं इसके अगेंस्ट ताकि हम बच जाएं। तुम ऐसे लगाते हो क्या टेढ़ा करके ऐसे? हाँ नहीं, ऐसे लगेंगे। एंगल कितना रहेगा? थीटा। यही सिचुएशन होती है बेटा, है ना। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सुनते जाना है ना, मजा आएगा तुमको। लेकिन ऐसे क्वेश्चंस आजकल एग्जामिनर्स कम देते हैं, और स्पेशली जिस दिन एग्जामिनर की अपनी बीवी से लड़ाई हो जाए उस दिन वो ऐसे क्वेश्चंस देते हैं। कहते हैं कि अच्छा ठीक है, तुम इसका आंसर तो दे पा रहे हो, अब वो कहते हैं कि अगर तुम बन जाओ एक कॉकरोच ऐसे, वैसे तो मैं इसको इंसान समझ के ड्रॉ करता था, तुम ही लोगों ने बोला है कॉकरोच जैसा दिखता है, जो भी है, और अगर तुम भागने लग जाओ किसी रफ्तार से, अगर तुम किसी रफ्तार से भागने लग जाओ तो छाते का एंगल सेम रहेगा या चेंज हो जाएगा? यानी कि जो रेन तुम्हारी तरफ गिर रही है वो क्या अभी भी उसी एंगल पे गिरेगी या अलग एंगल पे गिरेगी? आंसर है अलग एंगल पे गिरेगी। भरोसा नहीं होता ना तो किसी दिन जब भारी बरसात हो रही होगी तो किसी भी गाड़ी में आप निकल जाना। गाड़ी इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि वो तेज़ रफ्तार से भागती है। बाइक पे या कार पे निकल जाओ, आप देखोगे कि सीना चीरते हुए बूंदें आपकी तरफ ऐसे आती हैं, ऐसे इस तरफ। भले ही बारिश ऐसे हो रही होगी, भले ही आप जब रेस्ट पे हो ना तो बारिश ऐसे हो रही होगी, बाइक में बैठ जाओ, कार में बैठ जाओ, फुल स्पीड में भगाओ, बारिश ऐसे हो जाना होने लग जाती है। कभी गौर किया है आपने? कभी किया है? नहीं किया है तो अगली बार कीजिएगा। मेरा काम है ये बता देना कि ये होता कैसे है, कि ये कैसे हो जाता है, बारिश का एंगल ही चेंज हो गया।
एक्चुअली चेंज नहीं हुआ है, रेफरेंस फ्रेम चेंज हो गया है। और रेफरेंस फ्रेम के चेंज हो जाने से आपको ऐसा प्रतीत होता है कि बारिश एकदम ऐसे आ रही है। और देखना बूंदें जब लगती है ना, चेहरे पे दर्द भी होता है, लगता है भाई इतनी तेज बारिश हो रही है क्या, बाइक में स्पेशली। रुक जाओ बाइक से, है ना, खड़े हो जाओ तो नॉर्मल लगता है, बाइक पे रहो बहुत तेजी से लगती है बूंदे, देखा होगा आपने कभी, है ना। चलिए इस बात को समझते हैं। तो इसको समझने का सिंपल सा तरीका है, हम लोग इतने ढीठ हैं, हम जैसे ही देखते हैं कि वेलोसिटी किसी एंगल पे है, हम उठा के उसका कंपोनेंट ले लेते हैं। ये हमारी आदत है बचपन से। तो रेन के साथ भी हमने यही कांड किया। रेन की रफ्तार बेटा किसी एंगल पे थी, हमने पकड़ के दो कंपोनेंट्स ले लिए। <laughs> एक कंपोनेंट हमने ले लिया इस तरफ, एक कंपोनेंट हमने ले लिया इस तरफ, ठीक, बहुत बढ़िया कंपोनेंट ले लिया और रेन को बोला टाटा बाय बाय, तुम्हारा काम खत्म, हम तो कंपोनेंट से काम चला लेंगे। हाँ बहुत बढ़िया। इसको मान लो निकाला गया तो मान लो velocity I 4 metre per second, given value है, कुछ भी दे सकता था मैं, मैं 4 दे रहा हूँ, ठीक है, ये भी 4 है और मान लो बेटा ये भी 4 है। तो आप क्या कहोगे कि रेन की जो हॉरिजॉन्टल वाली वेलोसिटी है, जो रेन को आगे ले जाती है, वो 4 है, और जो रेन को नीचे लाती है वर्टिकल वेलोसिटी, वो भी 4 है, है ना। किसी बच्चे ने एक बार बहुत ज़बरदस्त डाउट पूछा था मुझसे, मुझे याद है कि सर रेन की वेलोसिटी का जो वर्टिकल कंपोनेंट है नीचे क्यों लिया, मुझे कंपोनेंट समझ नहीं आ रहा। चल तुझे कंपोनेंट समझ नहीं आता है, तुझे वेक्टर नहीं आता है, इतना तो समझ आता होगा कि बारिश नीचे होती है। मतलब मैं उसके डाउट के बारे में जब सोचता हूँ तो मुझे लगता है कि उसने ये पूछा ही क्यों था। चलो कुछ बच्चों को ये डाउट आ जाता है कि सर इधर है तो कंपोनेंट नीचे ही आएगा क्या, ठीक है तुमको कंपोनेंट में डाउट है, मैं मानता हूँ, मैं उसकी पूरी पूरी रिस्पेक्ट करता हूँ क्योंकि तुमने वेक्टर नहीं पढ़ा होगा, बट बारिश तो नीचे ही होती है नमूने, वो तो समझ सकता था तू। हाँ खैर एनीवेज आप ये बात जानते बेटा, इसका कंपोनेंट इधर लिया जाए तो नीचे की तरफ ही आएगा, है ना। चलिए बहुत बढ़िया। अब देखो क्या बोलते हैं, अगर आप रेस्ट पे हो, अगर आप रेस्ट पे हो, यहाँ पे खड़े हो चुपचाप कुछ नहीं कर रहे, तो बताओ बारिश कितने एंगल पे गिरेगी। इतना एंगल तो हर एक बच्चे को आता है 45 डिग्री। अरे यार x की भी वैल्यू 4 है, y की भी वैल्यू 4 है, tan theta बराबर y by x, y भी 4, x भी 4, चार अपन चार one, tan theta is equal to one, theta बराबर 45। बोलो ना बोलो, सही बात है, 45 खत्म, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, मजा आया है ना बच्चे, मजा आया, ठीक है। अच्छा अगर रेन की एब्सोल्यूट वेलोसिटी पूछ लें कि बताओ रेन की रफ्तार कितनी है, रेन की एक्चुअल रफ्तार कितनी है, तो वो फोर रूट टू हो जाएगा। ये जानते हो आप, जानते हो आप, इधर 4 है इधर 4 है तो उनका रिजल्टेंट फोर रूट टू, तो ये एक्चुअली रिजल्टेंट है। हालांकि हमने इसको फुल इग्नोर मारा हुआ है क्योंकि हम कंपोनेंट के साथ डील कर रहे हैं, हमें सिर्फ कंपोनेंट से मतलब है, बाकी किसी चीज़ से कोई मतलब नहीं है। आइए अब इस कहानी को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं।
क्या अभी तक हम रेस्ट पे थे? हाँ। लेकिन क्या हम रेस्ट पे रहेंगे? नहीं, अब हम भागेंगे। तो ऐसा मान लीजिए थोड़े समय के लिए कि लॉकडाउन नहीं था, तब की बात चल रही है, और हम बढ़िया सड़कों पे निकल के खेला कूदा करते थे, भागा करते थे इधर से उधर, कोई हमें डंडे नहीं मारता था, है ना। आजकल कितनी सैड सिचुएशन हो गई है ना, कहीं नहीं जा सकते आप, कहीं भी नहीं जा सकते। पुलिस वाले तो डंडे बाद में मारेंगे, अगर आप बाहर जाने की बात करो तो पहले आपको घर वाले पीट देते हैं। खैर मैं अपनी कोई है ना एक्सपीरियंस नहीं बता रहा हूँ, मैं तो ऐसे ही बता रहा हूँ कि ऐसा होता होगा, मतलब who knows. खैर हाँ, अब देखो ध्यान से सुनना मेरी बात। अब ऐसा बोला गया कि आप जो हो यहाँ पे कॉकरोच की तरह दिखने वाले इंसान, आप भागने लगे हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन। हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में आप भागने लगे, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में भागते होगे तुम, है ना, रोड पे सड़क पे भागते होगे, बढ़िया। तो अब आपकी रफ्तार हो गई 4 मीटर पर सेकेंड लेट से। अब देखना बच्चों, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट है। रेन की हॉरिजॉन्टल रफ्तार कितनी है? 4। तुम्हारी भी हॉरिजॉन्टल रफ्तार कितनी है? 4। अगर मैं velocity of rain with respect to man निकालता हूं, समझ रहे हो वीआरएम का मतलब समझ रहे हो, velocity of rain with respect to man मतलब तुम्हारे रेस्पेक्ट में, तुम फ्रेम ऑफ रेफरेंस हो, तो तुम्हारे रेस्पेक्ट में निकाला जाए तो V R minus V M formula बनेगा। और इसको जरा हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में अप्लाई करो, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में इस लॉजिक को अप्लाई करो। तो हॉरिजॉन्टल में देखो बेटा रेन की रफ्तार कितनी है? 4। तुम्हारी रफ्तार कितनी है? 4। 4 माइनस 4 0। तुम्हें पता ही है कैसे करना 4 माइनस 4। अगर डाउट आ जाए, 1 2 3 4, 4 लाइनें ड्रॉ करिए, 4 घटाना है, चारों को गायब कर दीजिए, कुछ नहीं बचा, 0। आहा, फील आ गई, पूरी पूरी फील आ गई है ना, 0 आ रहा है। ओ, इसका मतलब क्या है? रेन की वेलोसिटी मैन के रेस्पेक्ट में हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में 0 आ गई। इसका मतलब यह है कि रेन हॉरिजॉन्टल में मूव ही नहीं कर रही। ऐसा प्रतीत होगा तुमको, तुमको ऐसा प्रतीत होगा कि रेन की हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी तुम्हारे फ्रेम से, तुम्हारे फ्रेम से, ग्राउंड फ्रेम से नहीं, तुम्हारे फ्रेम से 0 है। वर्टिकल वाली है, वर्टिकल में कोई इफेक्ट नहीं आया, वर्टिकल तो सेम रहेगी, वर्टिकल में थोड़ा ना रिलेटिव का फॉर्मूला लगाया है, हम तो हॉरिजॉन्टल मूव कर रहे थे तो हॉरिजॉन्टल में फॉर्मूला लगाया है, वर्टिकल वाली सेम रहेगी। यानी कि अब आपको छाता लगाना पड़ेगा वर्टिकल। लो बेटा, जुबी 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 पंपारा जुबी जुबी परम्पा, यही फॉर्मूला था ना, छाता वाता लेके बढ़िया करीना कपूर और आमिर खान।
वर्टिकल लगाना पड़ेगा। भाई ये तो ज़बरदस्त कंसेप्ट है, ये कितना ज़बरदस्त कंसेप्ट है। अगर आप रुके हुए हो तो 45 डिग्री पे छतरी लगानी है ऐसे करके, देख रहे हो आप। और कहीं अगर आप चल पड़े और आपकी रफ्तार रेन की हॉरिजॉन्टल रफ्तार के बराबर हो गई तो रेन आपको वर्टिकल दिखाई देती है। तो अब तुम्हारे अंदर पक्का ये है ना, वो आया होगा, कीड़ा आया होगा कि सर अगर मैं रेन से भी तेज भागने लग जाऊं तो क्या होगा। चलो पता करते हैं सर कि अगर मैं रेन से भी तेज भागने लग जाऊं तो क्या होगा। आओ पता करते हैं, आओ पता करते हैं। बहुत बहुत क्यूरियोसिटी हो रही है, बहुत क्यूरियोसिटी हो रही है, चलो पता करते हैं। तो क्या सीन था? सीन ये था कि रेन इधर जा रही है चार से, इधर जा रही है चार से, है ना बेटा। अब अपन जो कॉकरोच टाइप के प्राणी हैं यहाँ पे, अपन भागते हैं आठ से, लेट से, चलेगा बेटा, आठ से भागते हैं तो रेन से भी ज़्यादा तेज। ऐसा ऐसा लग रहा है कि हम किसी बाइक में बैठ गए हैं, फटफटिया में। एट मीटर पर सेकंड हमारी रफ्तार हो चुकी है। अब निकालते हैं वही चीज़ जो पहले निकाली थी, velocity of rain with respect to man. Formula भी वही रहेगा, V R minus V M. प्यारे बच्चों, वी आर कितना हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में चार, वी एम कितना, मैन की वेलोसिटी कितनी हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में आठ, फोर माइनस एट, आंसर आएगा minus four. Oh my god, rain की हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी माइनस फोर आ रही है। इस माइनस फोर का क्या मतलब है? इस माइनस फोर का मतलब है कि आपके फ्रेम से ऐसा प्रतीत होगा कि रेन की हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी पीछे की तरफ है। पीछे तो देखो, मीम दिखा ये वाला, पीछे तो देखो, तुम्हें ऐसा लगेगा कि रेन हॉरिजॉन्टल में पीछे जा रही है, उसकी नेगेटिव वेलोसिटी आ गई है। वर्टिकल में कोई चेंज नहीं है भाई साहब, वर्टिकल तो सेम है चार, वर्टिकल में कोई चेंज नहीं आया है, हॉरिजॉन्टल वाली पीछे चली गई। ओ, अब इनका रिजल्टेंट किधर आएगा? इनका रिजल्टेंट आएगा पीछे की तरफ ऐसे, ये रिजल्टेंट है। यही तो बता रहे थे सर, यही तो बता रहे थे कि भले ही रेन एक्चुअली इधर जा रही होगी, लेकिन अगर तुम काफी रफ्तार से आगे जाओ ना बाइक में बैठ के, तो तुम्हें ऐसा लगता है कि रेन तुम्हारी तरफ आ रही है, तुम्हारी तरफ आ रही है, बिल्कुल सीने पे आके लग रही है एकदम। Yes, this is the scenario. मजा आ गया। समझ रहे हो, समझ रहे हो आप, देख रहे हो? जब ये बंदा ऐसे मान लो रुका हुआ है तो रेन इसके सर पे ऐसे गिर रही है, है ना, मान लो अगर वो रुका हुआ है तो। लेकिन अगर वो एट मीटर पर सेकंड से भागने लग जाए तो रेन उसको आके ऐसे लगेगी एकदम सामने से। क्या फील आई है तुमको rain man problem की? आई है या नहीं आई है बेटा? बिल्कुल आई है, मेरे को पता है तुम्हें आई है फील। जल्दी से एक बार दिल बना दो और आज के बाद रेन मैन का प्रॉब्लम दिख जाए ऐसे सॉल्व करना है।
क्या आपको सर प्रैक्टिस भी करवा देते हैं कभी कभार? रोज करवाते हैं, रोज करवाते हैं प्रैक्टिस। हालांकि आज पाँच बजे प्रैक्टिस नहीं करवा रहा हूं मैं बेटा, आज पाँच बजे ना मैं आपको एरर का जो बचा हुआ पार्ट था कल के सेशन के बाद वो करवा रहा हूँ, क्योंकि फ्लो फ्लो में देखो खत्म हो जाएगा, वरना फिर ना रह जाता है तो रह ही जाता है, तुम्हें पता ही है। जैसे फ्रिक्शन पार्ट टू रह गया है, करा दूंगा संडे को करा दूंगा मोस्ट प्रोबेबली, बट वो गैप आ जाता है तो थोड़ा सा फील कम आती है ना, मानते हो ना। तो कल एरर का पार्ट वन हुआ था, आज पार्ट टू कर लेंगे, इसीलिए आज प्रैक्टिस नहीं करा रहा हूँ। Most probably tomorrow we will have a practice session dedicated to relative motion, सिर्फ और सिर्फ उसमें relative motion, relative in one D, relative in two D, rain man, river boat. और एक और सवाल होता है कि एक शिप इधर जा रहा है, एक शिप इधर जा रहा है, इनके बीच का मिनिमम डिस्टेंस निकालो, ये भी करवाऊंगा। नीट का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो। तो प्रैक्टिस होगी, डरो मत, पहले थ्योरी सीखो। क्लियर है बच्चों, है ना? यस। आइए आगे बढ़ते हैं। अब बेटा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है हमारा आखिरी टॉपिक इस चैप्टर का, और वो है हमारा river boat problem. Rain man बहुत आसान है, बहुत ज़्यादा आसान है, आपने देख लिया है ना। अब आ जाते हैं रिवर बोट प्रॉब्लम। मैम का सेशन है, हाँ, बट वो 2022 का है ना, तो 2021 के बच्चे रुक सकते हैं। अगर कोई 2022 का बच्चा है तो वो चला जाए। मैं वैसे चार पंद्रह तक ख़त्म कर दूंगा, ठीक है। इसका देखेंगे कुछ, ये जो क्लैश हो रहा है टाइमिंग्स का, इसका अपन कुछ जुगाड़ देखेंगे, लेकिन फ़िलहाल तो मुझे रिवर बोट पढ़ाना है तो मैं पढ़ा के ही छोड़ूंगा, है ना बेटा। चलो इसका देखेंगे कुछ, है ना। मैम का या तो फोर थर्टी करने के लिए बोलेंगे या तो अपना टू थर्टी कर लेंगे ताकि टाइम मिल जाए, ठीक है। इलेवेंथ है चाहे ट्वेल्थ है, जो भी है सेशन दो हज़ार इक्कीस वाले हैं तो यहाँ पे बैठे रहेंगे, है ना। इलेवेंथ ट्वेल्थ हैं, अगर आपको वो वाला सेशन देखना तो आप जा सकते हैं, ठीक है। चलो बेटा नेक्स्ट है आपका रिवर बोट। रिवर बोट, तो नदी बह रही है, हम लोग अपना बोट लेके निकल चुके हैं बिल्कुल रिवर राफ्टिंग करने के लिए तैयार। अच्छा, रिवर बोट में ना सबसे पहले तो एक ये वाला सिचुएशन बनता है, मैं आपको ये भी बता देता हूँ। कहते हैं कि देखो रिवर आगे की तरफ जा रही है, देखो रिवर कहाँ जा रही है बेटा, आगे की तरफ, इस तरफ, ठीक। और तुम्हारा जो बोट है इसमें, ये जो बोट है उसके भी इंजन की रफ्तार इधर ही है, तो ये वेलोसिटी ऑफ योर बोट हो गया है ना, इधर रिवर की रफ्तार है तो इधर रिवर जा रहा है, ठीक है। तो आपसे पूछते हैं कि मान लो अगर बोट की वेलोसिटी फाइव है, रिवर की वेलोसिटी थ्री है, तो एक्चुअली रिलेटिव वेलोसिटी बोट की कितनी हो जाएगी, वो एट हो जाएगी। आप समझते हो क्या बेटा, एक्चुअली बोट जो है वो एट से जाएगा। अरे समझते हो बोट कितने से जाएगा, एट से जाएगा, क्योंकि पांच तो उसका इंजन उसको आगे बढ़ा रहा है, है ना बेटा, पांच तो उसका इंजन उसको आगे बढ़ा रहा है, तीन रिवर उसको आगे बढ़ा रहा है, तो एट से जाएगा। अब तुम मुझे बताना एक सवाल का जवाब, है ना। अब ये बहुत इंटरेस्टिंग है। अगर मैं ऐसे बाहर आके ग्राउंड पे खड़ा हो जाऊं, यहाँ पे ग्राउंड पे बढ़िया, वो बीच होता है ना नदी के किनारे, रिवर बीच भी होता है, रिवर बीच पे बढ़िया वो शैक लगा के बस ऐसे लेटा हुआ हूँ मैं। एक मेरे पास कोका कोला का वो है, बॉटल है, उसमें ऐसे स्ट्रॉ है, नींबू लगा हुआ है ऊपर, बढ़िया चल रहा है, मज़ा आ रहा है, ठीक। तो बताओ यहाँ से मुझे बोट की वेलोसिटी कितनी दिखाई देगी? मुझे क्या लगेगा कि बोट कितनी रफ्तार से जा रहा है? 5 से, 3 से या 8 से? मुझे क्या दिखाई देगा? मुझे दिखाई देगा 8। उसकी एक्चुअल रफ्तार मुझे दिखाई देगी, क्योंकि 5 से तो उसका इंजन चल रहा है, 3 से रिवर भी उसको आगे लेके जा रही है, तो मुझे तो वो बोट काफी तेजी से आगे जाता हुआ दिखाई देगा, मानते हो ना? 8 से आगे जाता हुआ दिखाई देगा, 8 मीटर पर सेकेंड। और जो मुझे दिखाई दिया ना वो उसकी एक्चुअल रफ्तार है, और उसको मैं बोलूंगा V B, velocity of boat. ये 8 है, ये 8 है। अब ध्यान से सुनना, इसमें एक और रफ्तार होती है बोट की जिसको हम बोलते हैं V B R। V B R ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, ये समझ गए River Boat प्रॉब्लम खत्म है, ये समझना बहुत जरूरी है। जो बच्चे कह रहे हैं 2035 के हैं, 2030 के हैं, है ना, बहुत ही आप हाइब्रिड टाइप के बच्चे हैं यहाँ पे। 2035 में एग्जाम देना है, मतलब अभी आप शायद इतना कैलकुलेशन मैं नहीं करना चाहता हूँ, बट क्या पता फर्स्ट सेकंड क्लास में होंगे, तो चुपचाप बेटा सेशन देख लीजिए। बच्चों वी बी आर कितना होगा बताना, वी बी आर कितना होगा बताना। कुछ बच्चे बोल रहे हैं 2 होगा, कुछ बच्चे बोल रहे हैं इतना होगा उतना होगा। वी बी आर निकालने का सिंपल तरीका बताऊं, बहुत सिंपल, मज़ा आ जाएगा तुमको, बहुत सिंपल है। वी बी आर बोट की रफ्तार है विथ रिस्पेक्ट टू रिवर, मानते हैं क्या आप लोग? V B R with respect to river है कि नहीं है बेटा? बिल्कुल है। अब सोचो इस फ्रेम पे कौन रेस्ट पे होगा? रिवर। अगर बेटा रिवर रेस्ट पे आ जाए, इस फ्रेम पे अगर रिवर रेस्ट पे आ जाए, रिवर चल ही नहीं रही, तो बोट कितनी स्पीड से चलेगी? इंजन स्पीड से, यानी कि 5 से, यानी कि 5 से। तो ये वी बी आर 5 है नमूनों। फिर से समझाऊं या समझ में आया? एक तरीका समझाया, एक और समझाऊंगा अभी, don't worry at all, don't worry at all. V B R मतलब velocity of boat with respect to river. With respect to river मतलब रिवर रेस्ट पे है बेटा। जब रिवर रेस्ट पे है तो रिवर उसको आगे पुश नहीं कर रही है, अब रिवर रेस्ट पे उस फ्रेम पे, रिवर तो उस फ्रेम पे रेस्ट पे आ चुकी है, इस फ्रेम पे।
तो बोट के पास कितनी रफ्तार बचेगी? पाँच, जो उसकी इंजन की स्पीड है। सिर्फ इंजन की वजह से डुक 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 आगे बढ़ेगा पाँच से। अच्छा, इसी को आप फॉर्मूले से समझना चाहो तो वी बी आर बराबर V B minus V R भी लिख लो आप। तो वी बी की वैल्यू कितनी है, ये देखो पहले ही लिखा तुमने आठ, वी आर की वैल्यू कितनी है तीन, तो आंसर आएगा पाँच। अब जो लोग दो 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 चिल्ला रहे थे, तुम इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर रहे थे, गलती कर रहे थे ना। तुम्हें एक्चुअली इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करना है, आठ माइनस तीन, क्योंकि वी बी ये है नमूने, तेरे को V B minus V R करना है बेटा, तो V B minus V R करो, पाँच आ जाएगा। क्या दोनों लॉजिक्स क्लियर हैं? क्या दोनों लॉजिक्स क्लियर हैं? यस, है ना बेटा? यस। अब आगे बात करते हैं, ठीक है। अगर रिवर रेस्ट पे ना हो तो, अरे वैसे तो रिवर रेस्ट पे नहीं है, तीन से आगे जा रही है, बोट का इंजन पाँच से आगे जा रहा है, तो तुम्हारी टोटल रफ्तार कितनी हो गई? आठ। अच्छा, जितने बच्चों को इसकी थोड़ी सी कम फीलिंग आती है ना, एक बार मैं एक और एग्जाम्पल समझाता हूँ, ठीक है। अगर आप दिल्ली एयरपोर्ट चले जाओ, मेरे ख्याल से टर्मिनल थ्री, तो उसमें एक हॉरिजॉन्टल एस्केलेटर है, एस्केलेटर नहीं बोलना चाहिए उसको, है ना, कन्वेयर बेल्ट कह लो आप, तो वो बेल्ट आगे अपने आप बढ़ती रहती है, इसलिए लगाया क्योंकि बहुत बड़ा एयरपोर्ट है, चलते चलते थक जाते हो आप। तो मान लो बेटा वो कन्वेयर बेल्ट आगे जा रही है टू मीटर पर सेकेंड से, ठीक, तुम इसके ऊपर जाके सिर्फ ऐसे खड़े हो गए, तो तुम कितनी रफ्तार से आगे जाओगे? जितने से बेल्ट आगे जा रही है, यानी कि तुम भी टू से आगे जाओगे। लेकिन अगर तुम जल्दी में हो, तुमको जल्दी पहुंचना है, तो तुम क्या करोगे? बेल्ट तो चली रही है, तुम भी उसके ऊपर चलने लग जाते हो। समझ रहे हो मेरी बात? तो अगर तुम भी चलने लग गए फाइव मीटर पर सेकेंड से, तो तुम्हारी टोटल वेलोसिटी कितनी हो जाएगी पता है? पाँच और दो सात। तो अगर मैं बाहर ग्राउंड से देखूंगा ना तुमको, तो मुझे लगेगा ये कैसा एलियन टाइप का प्राणी है भाई। अगर मैं बाहर से देखूंगा तो लगेगा तुम सेवन से आगे जा रहे हो। तो मेरे साथ एक बार हुआ था, मैं दिल्ली एयरपोर्ट में बैठा हुआ था, बगल में वो रैंप था, उसमें कोई एक महिला थी, वो चल रही थी और वो अलग ही स्पीड में चल रही थी। एक्चुअली एयर होस्टेस थी, उसको फ्लाइट पकड़नी होगी जल्दी, अलग ही स्पीड पे चल रही थी। मुझे लगा इतनी तेज़ी से कोई चल कैसे सकता है। फिर मैंने नीचे देखा तो नीचे वो रैंप भी चल रहा था। तो एक्चुअली रैंप की रफ्तार और उस महिला की रफ्तार ऐड हो गई थी, और मुझे जो दिखाई दे रहा था ग्राउंड फ्रेम से, मैं बोलूँगा वही उसकी एब्सोल्यूट रफ्तार है। बिल्कुल वैसा ही हो रहा है तुम्हारे बोट के साथ। बोट कितनी रफ्तार से चल रहा है? पाँच से। रिवर कितनी रफ्तार से चल रही है? तीन से। तो बोट की एक्चुअल रफ्तार मुझे कितनी दिखाई देगी? आठ। लेकिन बोट का जो इंजन स्पीड है वो पाँच है, उसका इंजन तो पाँच से ही उसको आगे लेके जा रहा है, तीन एक्स्ट्रा तो रिवर ने दिया है उसको, इसलिए उसकी टोटल रफ्तार आठ हो गई है। अब समझे बेटा, तो बाहर से जो दिखाई देता है वो एक्चुअल रफ्तार होता है, यानी कि वीबी होता है।
वीबीआर के लिए क्या करोगे? With respect to river. VBR का मतलब है with respect to river. With respect to river मतलब रिवर रेस्ट पे, विथ रिस्पेक्ट टू रिवर मतलब रिवर रेस्ट पे। तो बेटा अगर रिवर रेस्ट पे है तो बोट के पास ले दे के क्या बचा हुआ है? पाँच, तो वो वाली रफ्तार पाँच हो जाएगी। ये समझा रहा था मैं आपको। अब तो बोट के पास कुछ नहीं बचा, रिवर तो उसको आगे लेके नहीं जा रही, ऐसा कह लो रैंप तो है ही नहीं, तो एयरपोर्ट में तुम जितनी स्पीड से जा रहे हो बस वही स्पीड है तुम्हारी, है ना बेटा? यस। सबको क्लियर हुआ क्या? इस एग्जाम्पल से मुझे पता है तुम्हें बिल्कुल क्लियर हो गया होगा सब कुछ, है ना बच्चों, है ना? चलो बहुत बढ़िया। पेशेंस है, पेशेंस का लेवल अच्छा है, प्यार से पढ़ाऊंगा, अभी थोड़ा सा स्लो होके पढ़ाऊंगा क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ाने वाला हूं। रिवर बोट परपेंडिकुलर वाला, परपेंडिकुलर वाला, ठीक है, ध्यान से सुनते जाना। परपेंडिकुलर केस में क्या होता है, ये आपके एग्जाम में आता है, है ना। इसमें क्या होता है, ऐसे देखो कल कल बहता पानी, नमामि गंगे, ये हमारी रिवर ऐसे बह रही है, ठीक है, बहुत बढ़िया। सर रिवर का पानी ब्लू होता है, ब्लू है पानी, पानी पानी पानी, पानी बना दो, और दिन भी सानी सानी सानी, सन भी बना दो इधर, है ना, ये सन है बेटा, तो ब्लू है पानी और दिन है सनी। अब देखो मान लो रिवर की रफ्तार है we are, ध्यान से सुनते जाना भाई, है ना, रिवर की रफ्तार है we are, बहुत बढ़िया, वेलोसिटी ऑफ रिवर। इस एंड से एक नाविक, जिसको आप कहते हैं बोटमैन, वो ऐसी इच्छा रखता है कि मैं यहां से क्रॉस करके रिवर के दूसरी तरफ पहुंच जाऊं, यहां पहुंच जाऊं, ठीक है, उसकी ऐसी इच्छा है बेटा, उसकी दिली इच्छा है कि इस रिवर को वो क्रॉस कर ले। तो परपेंडिकुलर केस हो गया, बिल्कुल हो गया। अब, अब वो मान लो बेटा ऐसे किसी एंगल पे जाने की कोशिश करता है, दिख रहा है आपको वो एंगल, एंगल है बच्चों थीटा, इधर जाने की कोशिश कर रहा है वो। अब बताइए क्या वो यहीं स्ट्रेट लाइन में चलते चलते इधर पहुंच जाएगा या कहीं और पहुंच जाएगा? कहीं और पहुंच जाएगा, रिवर के फ्लो की वजह से रिवर उसको आगे लेके चली जाएगी। तो हम ऐसा मान के चलते हैं कि एक्चुअली वो बेचारा जाना तो इधर चाहता था, पहुंच गया इधर, है ना, जाना था कहीं और, पहुंच गया कहीं और। तो इस डिस्टेंस को हम वैसे ड्रिफ्ट कहते हैं, है ना, इसको हम लोग ड्रिफ्ट कहते हैं कि ड्रिफ्ट होके वो उधर चला गया। जैसे कुछ लोग कार में ड्रिफ्ट करते हैं, है ना, ड्रिफ्ट करते करते वो स्लाइड होके आगे चली जाती है, वैसे ही ये भी बेचारा स्लाइड होते होते आगे चला गया। इसको हम एक्स को ड्रिफ्ट कहते हैं। एक्स कहाँ से मेजर किया गया है? एग्जैक्टली ऑपोजिट पॉइंट से, जहाँ से वो चलना शुरू किया था ना, देखो यहाँ से चलना शुरू किया था, है ना, इसका एग्जैक्टली ऑपोजिट पॉइंट ये वाला है, ये वाला, तो यहाँ से मेजर करते हैं। इतना ड्रिफ्ट हो गया बेचारे का। अब आपसे सवाल है कि एक वेलोसिटी ये वाली, एक वेलोसिटी ये वाली, वाइट वाली और ग्रीन वाली, कौन सा है वीबी, कौन सा है वीबीआर, कौन सा है वीबी, कौन सा है वीबीआर, मैं बता देता हूं, डोंट वरी। ये है वीबी, तुम बोलोगे सर ऐसा कैसे, ये कैसे वीबी हो गया? ग्राउंड से देखोगे तो बोट की कौन सी वेलोसिटी दिखाई देगी? ग्राउंड से, ग्राउंड से देखना भाई साहब, वीबी मतलब एब्सोल्यूट वेलोसिटी, ग्राउंड से देखा जाता है वीबी को। ग्राउंड से देखोगे तो वीबी वाली वेलोसिटी तो दिखाई देगी। तुम बोलोगे ऐसे लेटे लेटे, हाँ इधर जा रही है वीबी की तरफ, हाँ तो ग्रीन वाला वीबी है। और जहां उसने जाने की कोशिश करी, जहां उसने जाने का बेटा ट्राई किया ना, वो वीबीआर होता है, वो वाला वीबीआर होता है। तो सबसे पहले तो आप वीबीआर और वीबी को पहचानना सीखिए। सीख लिया क्या आपने बच्चों? अगर सीख लिया तो ये फॉर्मूला लगाइए, वीबीआर बराबर वीबी माइनस वीआर, यही फॉर्मूला होता है, होता है, होता है। हाँ, इसको थोड़ा सा साइड चेंज कर रहा हूँ, क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ, वीबीआर प्लस वीआर? हाँ, तो ये वीबी जो है ना, ये जो वीबी है ना, ये वीबीआर और वीआर का रिजल्टेंट कहलाता है। अरे नमूनों, ऐसा कुछ पढ़ा है पहले? सी वेक्टर बराबर A vector plus B vector. नहीं, तुमने एक्चुअली इसको आर वेक्टर बोला होगा, रिजल्टेंट वेक्टर, है ना, है ना, है ना? हाँ, ओ अच्छा, तो सर यहाँ पे ये कहना चाह रहे हैं कि VB is nothing but resultant of VBR and VR। तो अब हम लोग कुछ नहीं करेंगे, पूरे River Boat प्रॉब्लम में सिर्फ ये कोशिश करेंगे कि हम वीबीआर और वीआर का रिजल्टेंट ले पाएं। रिपीट आफ्टर मी, हमें क्या करना है अब? सिर्फ और सिर्फ वीबीआर का और वीआर का रिजल्टेंट लेना है, सॉल्व करना है। ठीक है एवरीवन, जल्दी बता दीजिए, जल्दी बता दीजिए। गरिमा कह रही है बहुत भयंकर नींद आती है, आंखें नहीं खुल रही हैं सर, प्लीज़ टाइमिंग चेंज कर दीजिए टाइम पे। तो वाह, बहुत बढ़िया। हमने अलग अलग तरीके के डिमांड देखे। गरिमा शुक्ला की डिमांड अलग ही है, बिल्कुल अलग है। ये, ये कुछ कुछ वैसी वाली बात है कि एक बार ना ट्रेन चल रही थी, तो ट्रेन में एक आदमी बहुत पीछे वाले डब्बे में बैठा था। तो जब भी ट्रेन किसी स्टेशन पे रुकती थी ना, रेलवे स्टेशन पे, तो वो बेचारा इतने पीछे होता था कि उसको कुछ खरीदना है तो वो खरीद ही नहीं पाता था। उतरे, दुकान तक जाए, इतने में ट्रेन चल पड़ती थी, फिर बैठ के चुपचाप निकलना पड़ता था उसको। तो उसने रेलवे मिनिस्टर को एक लेटर लिखा कि रेलवे मिनिस्टर महोदय, मुझे हमेशा पीछे वाला डब्बा मिल जाता है, मैं बहुत परेशान हूँ। मैं आपसे आग्रह करता हूँ कि आप ट्रेन में पीछे वाला डब्बा ना लगाएं, ट्रेन में कोई भी पीछे वाला डब्बा नहीं होना चाहिए, और अगर आपको लगाना भी है तो उस पीछे वाले डब्बे को सबसे आगे लगाइए। तो कुछ कुछ इसी तरीके का, कुछ कुछ इसी तरीके का गरिमा शुक्ला ने यहाँ पे है ना डिमांड करी है कि या तो क्लास ही मत लगाओ, <laughs> लगाना है तो कभी और लगाओ। देखा उसका डिमांड देख रहे हो तुम, पीछे वाला डब्बा होना ही नहीं चाहिए, ऐसा कैसे पॉसिबल है, कोई ना कोई डब्बा तो पीछे रहेगा ही। और कहता है लगाना है तो आगे लगा दो। <laughs> चुपचाप पढ़ लो। अच्छा यहाँ बी स्क्वायर किसने लिख दिया रे नमूनो, बी स्क्वायर क्यों लिखा है इधर, पता नहीं कौन यहाँ पे बी स्क्वायर लिख के चला गया जब तक मैं बात कर रहा था। ये बी वेक्टर है, है ना। हाँ, चलो ठीक है, बहुत बढ़िया बच्चों, यहाँ तक सभी को क्लियर है तो मैं अब बस खत्म करने वाला हूँ इस पूरे टॉपिक को, ध्यान से सुन लीजिएगा मेरी बात, है ना। किनका किनका रिजल्टेंट निकालना है बच्चों? वीबीआर का और वीआर का निकालना है क्या? वीबीआर का और वीआर का निकालना है क्या रिजल्टेंट? हाँ, अब देखो वीबीआर ऐसे था, ये था बच्चों वीबीआर, एंगल था इसका थीटा, है ना। इधर क्या था बेटा? वीआर, चेक कर लो एक बार जल्दी से, इधर ही था ना वीआर, आगे की तरफ रिवर की वेलोसिटी। इनका रिजल्टेंट आपको मैं बोलूँ निकालने तो कैसे निकालोगे? इसमें पैरेललोग्राम लॉ मत लगाओ, इसमें मत लगाओ, अपनी ढीठता को याद रखना। हम इतने ढीठ हैं, इतने ढीठ हैं कि जैसे ही वेलोसिटी को किसी एंगल पे देखते हैं कंपोनेंट ले लेते हैं। वीबीआर को हमने देखा, वीबीआर हमको देख के डर रहा है, कांप रहा है अंदर से, ये हमें नहीं छोड़ेंगे, अभी हमारा कंपोनेंट ले लेंगे। बिल्कुल सही सोच रहे हो तुम बेटा, तुम्हारा कंपोनेंट ही लिया जाएगा, तुम इसी के लायक हो। तो हमने वीबीआर को पकड़ा, एक कंपोनेंट लिया बेटा इसका ऊपर की तरफ, देख लो आप कितना आएगा, VBR cos theta, yes done understood. एक कंपोनेंट ले लिया बच्चों इस तरफ, ये कितना आएगा भाई? ये आएगा वीबीआर साइन थीटा, कंपोनेंट ले लिया। अब इसको बोलते हैं तू निकल ले यहाँ से, खत्म, टाटा बाय बाय, कंपोनेंट ले लिया। अब सॉल्व करना बहुत आसान है। अब बेटा वाई डायरेक्शन में तो आप देख रहे हो कि ऊपर की तरफ क्या वेक्टर आ रहा है, वीबीआर कॉस थीटा। ये जो डायरेक्शन है ना, ये, ये इसको क्रॉस कराने का काम करता है रिवर को। आप समझ रहे हो? मैं रिवर बना दूं क्या यहाँ पे, तो आप ज़्यादा समझ पाओगे। यहाँ पे मान लो रिवर है, तो वीबीआर कॉस थीटा का काम क्या है? रिवर को क्रॉस कराना। अगर मैं कह दूं कि रिवर का विड्थ डब्ल्यू है, तो सोचना विड्थ कितना कवर करना है क्रॉस करने के लिए, डब्ल्यू, और वेलोसिटी कितनी है उसी डायरेक्शन में, वीबीआर कॉस थीटा। तो टाइम कितना लगेगा? टाइम लगेगा distance upon velocity, distance upon velocity, distance upon velocity, distance W, velocity VBR cos theta. रटते हैं इसको, रटाया जाता है स्कूलों में, स्कूलों में ऐसे बिठा के रटाया जाता है। बच्चों बोलो टी बराबर, तो बच्चे बोलते हैं हाँ टी बराबर। मैडम बोलती हैं W upon V B R cos theta, तो बच्चा भी बोलता है W upon V B R cos theta, हाँ ठीक है, याद हो गया, टी बराबर W upon V B R cos theta. समझ में कुछ नहीं आया, लेकिन यहाँ सब कुछ समझ में आया। वी बी आर के दो कंपोनेंट्स लिए गए, ऊपर वाला कंपोनेंट आया V B R cos theta, यही काम करता है रिवर को क्रॉस कराने का। क्रॉस करने के लिए डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ता है डब्ल्यू, तो डिस्टेंस डब्ल्यू है, वेलोसिटी इतनी है, तो टाइम कितना लगेगा? इतना, W upon V B R cos theta. Done, खत्म, डन एंड डस्टेड, खत्म हो गया, है ना बच्चों? यस, ऐसे होता है।
टाइम निकालना सभी को आ गया है क्या? टाइम निकालना हर एक बच्चे को आ गया है क्या? हाँ। अब मैं सिखाता हूं ड्रिफ्ट निकालना। बच्चों याद है ड्रिफ्ट क्या था? ड्रिफ्ट था इस डायरेक्शन का डिस्टेंस, इधर का, राइट की तरफ का, समझ रहे हो ना, राइट की तरफ का डिस्टेंस है वो। तो अगर आपको ड्रिफ्ट निकालना है तो वेलोसिटी किधर की चाहिए? राइट की तरफ की। तो राइट की तरफ कितनी वेलोसिटी है? देखो इधर है वी आर, पीछे है V B R sine theta, subtract कर दो, राइट की वेलोसिटी आ जाएगी। तो राइट की जो नेट वेलोसिटी आएगी ना, वो मैं बताता हूँ कितनी आएगी। देखो राइट की जो नेट वेलोसिटी आएगी बेटा, वो आएगी V R minus V B R sine theta. सब लोग चेक करके बताओ सही है क्या? हाँ, इसमें हमने ये अज्यूम कर लिया है कि V R greater than V B R sine theta है, और जनरली होता भी है, रिवर की वेलोसिटी ज़्यादा होती है V B R sine theta से, तभी तो वो आगे जाएगा, है ना। तो ये ज़्यादा है, ये थोड़ा कम है, देख लो बेटा। तो राइट की तरफ ले जाने वाली रफ्तार ये है, ऊपर की तरफ ले जाने वाला रफ्तार ये है। तो राइट का डिस्प्लेसमेंट यानी कि ड्रिफ्ट कैसे लिखा जाएगा? डिस्टेंस होता है वेलोसिटी इनटू टाइम। राइट वाली वेलोसिटी ये रही V R minus V B R sine theta, और टाइम रहा ये, टाइम यहाँ से आ जाएगा, आपको ड्रिफ्ट मिल जाएगा। चेक करके बता दो बेटा फील आई है? चेक करके बता दो बेटा फील आई है, यस और नो? कम ऑन एवरीवन। यार जैसे आप प्रोजेक्टाइल में नहीं करते थे कि रेंज निकालना होता था तो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी लेते थे, टाइम से मल्टीप्लाई कर देते थे, करते थे ना, ऐसा ही कुछ तो है यहाँ पे भी। ड्रिफ्ट निकालना है, ड्रिफ्ट हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में है, तो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी लेंगे, टाइम से मल्टीप्लाई कर देंगे, खत्म। दिल बना दो यार, मजा आया है, है ना। एक क्वेश्चन करोगे आप लोग, बताओ। नहीं नहीं बोलोगे तो नहीं कराऊंगा, बोलोगे तो करा दूंगा, तुम जैसा बोलो बेटा। या फिर क्वेश्चन प्रैक्टिस बाद में करवा दूं, अभी तुम्हें शॉर्ट ट्रिक सिखा दूं। दो यहाँ पे ना, दो यहाँ पे स्पेशल केसेस होते हैं, वो सिखा देता हूँ, ठीक है। प्रैक्टिस अपन सेशन में कर लेंगे स्पेशल क्लास में, ठीक। चलो special case number one, special case number one, special case number one क्या होता है? जो ये बोटमैन है ना, जो क्रॉस करना चाहता है रिवर को, ये भागा भागा आता है हमारे पास और कहता है कि गुरुदेव हमें ना मिनिमम टाइम में क्रॉस करवा दो। तो पहला स्पेशल केस है मिनिमम टाइम। मैं ना लास्ट में पूरा कंक्लूड कर दूंगा, एक बार में सब समझ में आ जाएगा, टेंशन मत लेना। मिनिमम टाइम। अब देखो बेटा, हमने टाइम का फॉर्मूला देखा था क्या? ये आया था क्या? हाँ, विड्थ अपॉन वीबीआर। देखो तुमको ना, तुम्हारी मैं परेशानी समझ पा रहा हूँ, तुम थोड़े थोड़े परेशान हो रहे हो, मैं तुम्हारी परेशानी हटाता हूँ। देखो रिवर बोट प्रॉब्लम में बस इतना याद रखो, इधर ले जाने वाली रफ्तार है वीबीआर कॉस थीटा, क्रॉस कराने वाली रफ्तार, आगे ले जाने वाली रफ्तार है V R minus V B R sine theta. अगर तुम ये वेलोसिटी डायग्राम याद कर लोगे, इतना सा बस वेलोसिटी डायग्राम याद कर लोगे, तुम्हारा काम हो जाएगा, दैट इज माई गारंटी। कुछ नहीं है इसके बाद। इसके बाद बस दो चीज़ें तो पूछते हैं आपसे कि बताओ कितने टाइम में क्रॉस कर लेगा। तो जब पूछेंगे कितने टाइम में क्रॉस कर लेगा तो तुम बोल देना देखो भाई ये विड्थ है और उधर की वेलोसिटी ये है, बात समझ रहे हो? तो टाइम बराबर width upon V B R cos theta. क्या मैं तुम्हें टाइम का फॉर्मूला रटवा रहा हूँ? बिल्कुल नहीं। हाँ, मैं इतना ज़रूर चाहता हूँ कि तुम वेलोसिटी डायग्राम याद कर लो। पार कराने वाली रफ्तार, नैया पार कराने वाली रफ्तार V B R cos theta है, आगे ले जाने वाली रफ्तार V R minus V B R sine theta. अब अगर मैं मिनिमम टाइम की बात करूं तो देखो टाइम का फॉर्मूला अभी अभी देखा था, W upon V B R cos theta. आप विड्थ ऑफ रिवर को चेंज नहीं कर सकते, ऐसा थोड़ी गंगा माता के सामने जाके आरती कर रहे हो, कृपया अपनी विड्थ कम कर लीजिए, हमें कम से कम टाइम में क्रॉस करना है, वो तो और बढ़ा देंगी गुस्से में आके। विड्थ नहीं चेंज हो सकता। वी बी आर मतलब इंजन की स्पीड है, ये नहीं चेंज हो सकता, ये तो फिक्स है। थीटा चेंज हो सकता है। अगर मैं कॉस थीटा को वन बना दूं, यानी कि मैक्सिमम कर दूं डिनोमिनेटर, तो टाइम मिनिमम हो जाएगा। तो मिनिमम टाइम की कंडीशन है कॉस थीटा की वैल्यू वन, यानी कि थीटा की वैल्यू जीरो। कॉस जीरो वन होता है ना, कॉस जीरो वन होता है ना बेटा, यस, बस इतना करना है आपको, थीटा जीरो कर दो, टाइम मिनिमम हो जाता है। अब पता है डायग्राम कैसे बनेगा? देखो अब डायग्राम कुछ ऐसे बनेगा, थीटा तो जीरो हो चुका है, तो इसी लाइन के अलोंग आप ट्राई करेंगे जाने का। आप देखो ना बेटा, थीटा कहाँ से मेजर किया था, इस वाली लाइन से। इस लाइन से आप पहले ऐसे जा रहे थे इधर, अब ये थीटा जीरो है, तो आप इसी लाइन के अलोंग जाओगे। तो yes, your V B R will be in this direction. समझ गए? V B R will be in this direction, ये विड्थ है। अब आप या तो टाइम में यहाँ पे वन रख के फॉर्मूला निकाल लो, वन रखोगे तो टाइम बराबर W by V B R आ जाएगा, या फिर यहाँ से देख लो ना डायग्राम से, विड्थ डब्ल्यू, उस डायरेक्शन की वेलोसिटी वी बी आर, खत्म हो गया, टाइम बराबर डब्ल्यू बाई वी बी आर। अरे बच्चों समझ रहे हो, मैं नहीं चाहता हूँ कि आप कुछ भी रटो, इसलिए बता रहा हूँ ऐसा। जीरो एंगल है ये, थीटा बराबर जीरो एंगल। तो बताइए मिनिमम टाइम के केस में क्या थीटा होना चाहिए? जीरो। बस खत्म हो गई बात। अच्छा एक और केस करा देता हूँ, फिर क्लास खत्म है। आपको मुझे पता है आपको मैम की क्लास में जाना है कुछ लोगों को, खत्म कर रहा हूँ, डोंट वरी। दूसरा होता है बेटा मिनिमम ड्रिफ्ट का केस, मिनिमम ड्रिफ्ट या फिर मिनिमम डिस्टेंस भी बोलते हैं इसको, है ना। अच्छा मिनिमम ड्रिफ्ट या फिर मिनिमम डिस्टेंस के केस में क्या होता है बेटा, सबसे एक्सट्रीम पॉसिबिलिटी ये है कि आप चलना यहां से शुरू करो, है ना, और ऐसे चलो ऐसे चलो कि सीधा आप यहां पहुंच जाओ।
सीधा ऑपोजिट बैंक में पहुंच जाओ। बात समझ में आ रही है बेटा? यहां से आपने चलना शुरू किया और सीधा आप यहां पहुंच गए। ऐसा कब पॉसिबल है? जब ये वीबी की डायरेक्शन हो। तुम लोगों का दिमाग पूरा रुक चुका है क्या? पूरा रुक चुका है क्या? एकदम खत्म हो चुका है क्या? या थोड़ा बहुत है अभी पेशेंस? ये बता दो मुझे तो पहले। तुम्हें देख के लग नहीं रहा है कि तुम्हारे दिमाग में अभी कुछ बचा हुआ है, समझने और सोचने की क्षमता बची हुई है क्या? अगर बची हुई है तो सुनो मैंने क्या बोला, मिनिमम ड्रिफ्ट। यहां से चला, ऑपोजिट बैंक में पहुंच गया, तो जहां वो एक्चुअली पहुंच जाता है वही तो वीबी होता है, है ना बच्चों? पानी पीना तो भूल ही गया था मैं आज। जहां वो एक्चुअली पहुंच जाता है वही तो वीबी होता है। तो क्या बेटा वीबी की डायरेक्शन यही हो जाएगी? हाँ। और वीबीआर इधर होगा, इधर से आप कुछ ट्राई करेंगे। अरे बेटा ऐसे ट्राई करोगे तभी तो वैसे पहुंचोगे, ऐसे ट्राई करोगे तभी तो ऐसे पहुंच सकते हो। हाँ बिल्कुल सही बात है। तो अब आपको मैं बताता हूँ यहाँ पे कंडीशन क्या बनती है मिनिमम ड्रिफ्ट वाले में, या फिर जीरो ड्रिफ्ट कह लो आप इसको, इसको आप जीरो ड्रिफ्ट कह लो, कोई ड्रिफ्ट नहीं है यहाँ पे, ड्रिफ्ट ही नहीं चाहिए अपन को, सीधा वहीं पहुंच जाना है। तो देखो बेटा ऐसा है, ऊपर आता था V B R cos theta, है ना बच्चों, इधर आता था V B R sine theta and V R. तो ध्यान से देखना, V R minus V B R sine theta. Velocity diagram सभी को याद हो गया है क्या? ये मैं तब से बता रहा हूँ बेटा, ये वाला वेलोसिटी डायग्राम है ना, ये याद रखना है। अब ध्यान से सुनना, ये होता था हमारा जनरल वेलोसिटी डायग्राम और ये है हमारा रिजल्टेंट वीबी। सोचो अगर रिजल्टेंट ही ऊपर की तरफ है तो उसका कंपोनेंट एक्स में कितना होना चाहिए? जीरो। आप ऐसे सोचो ना, रिजल्टेंट वीबी है, वीबी ऊपर की तरफ है, तो इधर का रिजल्टेंट कितना आना चाहिए? जीरो आना चाहिए, तभी तो रिजल्टेंट ऊपर आएगा। अरे यार मैं कहता हूं कि कोई फोर्स मान लो ऊपर की तरफ लग रहा है, फोर्स ऐसे लग रहा है, तो तुम बताओ इसका कंपोनेंट एक्स में कितना आएगा? जीरो। यस, तो बेसिकली यहाँ पे एक्स वाली वेलोसिटी जीरो हो जाती है, और एक्स वाली वेलोसिटी जीरो होने का मतलब क्या है? V R minus V B R sine theta zero हो जाता है। यहां से आपको साइन थीटा की वैल्यू मिलेगी जो कि है बच्चों कितनी आ रही है, वी आर बराबर V B R sine theta, तो साइन थीटा बराबर V R upon V B R. लो भाई, डन एंड डस्टेड, खत्म, डन एंड डस्टेड, रिवीजन हो गया जबरदस्त। यस, ये किसकी कंडीशन है बोलो? ये कंडीशन है जीरो ड्रिफ्ट की। और मिनिमम टाइम का कंडीशन क्या है बेटा? मिनिमम टाइम का कंडीशन है थीटा बराबर जीरो।
अब प्लीज़ इसको रिवाइज करके आ जाना, बहुत ज़बरदस्त तरीके से पढ़ा दिया है मैंने, थोड़ा टाइम भी ज़्यादा लग गया हमें, बट सब कुछ ख़त्म कर दिया मैंने। साथ ही साथ बेटा हमने यहाँ पे रेन मैन भी बहुत ज़बरदस्त तरीके से सीख लिया है। पूरा रिवाइज करके आओगे तो कल पाँच बजे इसका प्रैक्टिस करवा दूंगा, भर भर के क्वेश्चन करवा दूंगा, दस बारह क्वेश्चन करवा दूंगा, ताकि उसके बाद कभी भी तुम्हारी इसमें गलती ना हो। मुझे पता है अभी प्रैक्टिस करवाने लग जाऊंगा तो तुम रो दोगे, सर नींद आ रही है, सर ये हो रहा है, सर वो हो रहा है, है ना। चलो anyways, kudos to all of you, बहुत मेहनत कर रहे हैं आप लोग, सारे सेशंस को देख रहे हैं और सीखने की कोशिश कर रहे हैं, बढ़िया रिवीजन कर रहे हैं। तो बच्चों बहुत बढ़िया कर रहे हो तुम लोग, अच्छा कर लोगे। और ये थोड़ा सा अतरंगी टॉपिक था, अब मैं तुम्हें बताऊंगा कि ये टॉपिक से नीट में सवाल थोड़े से कम आते हैं, अब बता रहा हूँ, नहीं तो तुम इंटरेस्ट नहीं दिखाते शुरू से ही। लेकिन फिर भी क्या हम कोई चीज़ छोड़ते हैं? नहीं छोड़ते, क्योंकि जब तक फोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, तो इसलिए हम सबको फोड़ते रहते हैं, चाहे कैसा भी टॉपिक हो। एक सवाल भी आ गया तो वो हमको चार नंबर दे देगा। कई बच्चे जो नहीं करके जाएंगे उनको चार नंबर नहीं मिलेगा। तो यही तो रैंक है, तभी तो आपको ज़्यादा रैंक मिलती है। तो आप कुछ भी छोड़ के नहीं जाएंगे, अच्छा टॉपिक है, करके जाएंगे, है ना बच्चों। चलो गाइस, तो टेलीग्राम आईडी ज्वाइन कर लीजिए हमारा टेलीग्राम ग्रुप को, और समर्पण बैच बेटा 2022 के बच्चे ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। यार यहाँ पे ना कोई बच्चा मुझे परेशान लग रहा है, मयंक कह रहा है सर आपने और किसी को नहीं देखा, एयर होस्टेस को ही क्यों देखा आपने, रैंप पे तो बहुत लोग होंगे। वाह, मतलब ये तो मेरे चरित्र पे सीधा सीधा सवाल उठा दिया भाई ने। <laughs> कह रहा है मैम से कंप्लेन करेंगे। अरे बेटा, बाकी लोग जल्दी में नहीं थे, वो आराम से चल रहे थे, प्यार से चल रहे थे। ये मैडम बहुत तेज़ी से जा रही थी, तो ये अलग से ऐसा लगा कि ये कहाँ का प्राणी है, इस धरती का तो नहीं लगता। मतलब सोचो, एक तो वो रैंप ऑलरेडी आगे जा रहा है, उस पर आप भाग रहे हो, तो कोई बहुत तेज़ी से चलती हुई चीज़ आपको अलग से नज़र में आ जाती है, है ना। पढ़ाई वाले डाउट भी पूछ लिया करो थोड़ा, हैं नमूनों। तो बेटा अपने दोस्तों को, यारों को, जूनियर्स को, छोटे भाई बहनों को, सबको बताओ 2022 चालू हो चुका है पूरे फुल फ्लेज से। जो जितनी जल्दी ज्वाइन करे उतना अच्छा होता है। फील कोड लगा के आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। ट्वेल्व मंथ्स का अगर लें तो तीन महीने का फ्री मिल रहा है। ये ऑफर सिर्फ आज तक ही है, यानी कि अट्ठाईस अप्रैल तक ही है, है ना। नर्चर बैच भी है बेटा, 2023 के लिए है ये, यानी कि इलेवेंथ के लिए है, तो ये भी अट्ठाईस अप्रैल से ही चालू हो रहा है, ठीक है बच्चों। चलो unacademy कॉम्बैट ये भी आप ले सकते हैं, यहाँ पे बढ़िया आपकी प्रैक्टिस हो जाती है, ठीक है एवरीवन। चलिए बेटा, तो bye bye, see you soon in the next class, till then have a nice day, bye, love you all.